Right then, so hello everyone and welcome to this session जी। स्वागत है आप सभी का आज के सेशन में। एंड आज के सेशन में हम लोग बात कर रहे होंगे that is probability और परम्यूटेशन एंड कॉम्बिनेशन के Previous Year Questions के ऊपर, जो कि है हमारे XAT के क्वेश्चन, राइट। तो XAT के क्वेश्चन पे वन बाय वन बात करेंगे यार, ईयर वाइज चलेंगे और ऐसा नहीं कि रैंडमली ये क्वेश्चन मैंने पिक किए हैं, जिस मैनर में जिस तरह के क्वेश्चन आए हुए हैं उन्हीं के ऊपर हम लोग लाइन से डिस्कशन करते हुए चलेंगे। उससे पहले एक बार रुकना, ऑडियो वीडियो में चेक कर लूं सब क्लियर है, ऑल सेट है। एक बार चैट के थ्रू बताना ऑडियो वीडियो सब क्लियर। शुरू करें, चलो तो शुरू करते हैं सर डिस्कशन और आते हैं आज के इस सेशन पे, ठीक है। और जैसे मैंने बताया था जितने भी आपके Previous Year Question है एक सीक्वेंस में करेंगे। अब वो आसान है, डिफिकल्ट है, जैसा भी आपको लगे वो आप साथ साथ देखते रहना। फिलहाल आते हैं यार, टेलीग्राम ग्रुप है मेरा अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, अगर किसी को नहीं पता है तो सर ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। एक जैसा मैं कहता हूँ एक सोर्स होना चाहिए अपने टीचर के साथ कनेक्ट होने का, तो अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, जिसमें यू कैपिटल है, आर कैपिटल है, और ये है मेरा referral code that is R M N one zero. तो सब्सक्रिप्शन के वक्त आप इस कोड का यूज करना ना भूलें, राइट। और अभी राइट now Unacademy पर मिल रहा है थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट। तो थर्टी परसेंट का डिस्काउंट एक्सेस करने के लिए कोड आपको पता ही है that is R M N one zero. तो ये थर्टी परसेंट का डिस्काउंट आपको मिल जाएगा, code R M N one zero है। ओके, आगे सभी बच्चे शुरू करें sir discussion. Happy new year सभी को, ठीक है, सेशन के थ्रू अभी जाकर के हम लोग कनेक्ट हुए। तो आते हैं जी मुद्दे पे, और ये हमारा एक और बाकी यार न्यू ईयर के बाद जब भी हमारे ऑफर एंड होगा थर्टी परसेंट फ्लैट डिस्काउंट का, तो जो पुराने प्राइसेस थे अनअकैडमी के वो हाइक होंगे, ठीक है, जो कि हर ईयर ऐसा हो जाता है, अक्सर देखने को मिलता है। और ये हमारा बैच है जो कि स्टार्ट हो रहा है basic to advance batch for CAT 24, sixth of January से स्टार्ट हो रहा है। मेरी क्लासेस इसमें स्टार्ट होंगी थर्टींथ ऑफ जनवरी से, इसमें मेरी क्लासेस स्टार्ट होंगी, इसमें क्वांट्स स्टार्टिंग टू एंड मैं देख रहा हूँ। तो अगर आप मेरे से क्वांट्स अपना कंप्लीट करना चाहते हो तो इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट है, R M N one zero code है। अब आते हैं सर मुद्दे पे और शुरू करते हैं आज का डिस्कशन। तो जैसे मैंने कहा यार Previous Year Question के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहला नोटबुक वगैरह निकाल लिए, पेन कॉपी लेके बैठे हैं सारे, ऐसी मैं उम्मीद करता हूं। और इस उम्मीद के साथ कि आप सारे पेन कॉपी लेके बैठे हो, फोन आपके सामने है, लैपटॉप आपके सामने है, शुरू करते हैं। आते हैं पहले क्वेश्चन के साथ। तो पहला क्वेश्चन आपका XAT 23 का पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है। एक बार फटाफट से ट्राई करें और चैट के थ्रू बताएं कि क्या आंसर होना चाहिए सर इसका। चलो सर, तो पहला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन क्या कहना चाह रहा है उसको देखते हैं। क्वेश्चन कह रहा है कि एक पेंटर है जो कि ड्रॉ करता है 64 equal square of one square inches on a square canvas, जिसमें कि 60 और कैनवस का जो साइज है वो 64 इंचेस है, और उसमें 1 इंच के स्क्वायर वो क्या कर रहा है, बना रहा है। तो कितने बनेंगे सर? 64 बनेंगे। लिख भी दिया है सामने वाले ने।
ठीक है, जब लिख दिया तो बताने की जरूरत नहीं थी, पर ठीक है आगे बढ़ते हैं। कहता है कि वो क्या करता है, इसमें से कोई भी दो स्क्वायर चूज करता है, तो बताइए इसकी क्या Probability है कि उसने वो जो दो स्क्वायर पिक करे हैं वो एक दूसरे के साथ एडजेसेंट है, यही बोला हुआ है, राइट, मतलब उनमें एक साइड बेसिकली कॉमन है, तो ये आपको बताना है। अब यहां पर आपने देखा कि सर सामने वाले ने 64 क्यूब बना रखे हैं, कितने बनाए सर? 64 क्यूब बनाए हैं। एक बार मैं ऐसे बना देता हूं, ठीक है, एक बार ऐसे 64 क्यूब मैं बनाता हूं, ठीक है, तो ये कुछ इस तरीके से, ठीक है, तो ये हो गया 1 2 3 4 5 6 7 और 8 हो गया ना, 1 2 3 4 5 6 7 8, फिर ऐसे ही 1 2 3 4 5 6 7 और 8, इस तरीके से आपके सामने टोटल 64 क्यूब आपको दिख रहे हैं। अब सामने वाले ने क्या करा, इन 64 क्यूब में से कोई भी दो क्यूब पिक करे। अब सर Probability होती है, Probability होती है that is what, favourable outcome upon में टोटल आउटकम। तो यहां पर सर इन 64 क्यूब में से उसने, सॉरी 64 स्क्वायर में से कोई दो स्क्वायर पिक करे। अब सर वो तो कोई भी दो स्क्वायर हो सकते हैं, तो 64 में से दो स्क्वायर को सेलेक्ट करने के कितने तरीके होते हैं? तो सर टोटल आउटकम होगा दैट इज 64 C2 होगा। सर इतने तरीके से हम कोई भी दो स्क्वायर पिक कर सकते हैं इन 64 में से। पर सर क्वेश्चन क्या चाहता है, मतलब मैं जीतूंगा कब, मुझे किस चीज की Probability निकालनी है? तो सर आपको Probability बतानी है इस बात की कि जो दो स्क्वायर आपने निकाले उनमें एक साइड कॉमन है। मतलब क्या सर, मतलब जो आपने दो स्क्वायर पिक करे वो या तो ऐसे होने चाहिए कि उनमें लाइक हॉरिजॉन्टल वे में दो स्क्वायर होने चाहिए, एक साइड कॉमन, नहीं तो फिर वो दो स्क्वायर कुछ इस तरीके से होने चाहिए कि उनमें एक साइड कॉमन। तो पहले मैं हॉरिजॉन्टल वे में आंसर करता हूं। अगर मैं हॉरिजॉन्टल वे में दो स्क्वायर उठाता हूं तो कितने पिक करूंगा सर? या तो आप ये दो पिक कर सकते हो एक, या ये दोनों पिक करोगे, या ये दोनों, ये दोनों, ये दोनों, ये दोनों, ये दोनों। कितने बने सर? 1 2 3 4 5 6 7। तो टोटल 7 पेयर पॉसिबल है। अब ये जो 7 पेयर आप उठा रहे हो, ये 7 पेयर, ये तो चलो पहली रो हो गई, यहां से, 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 यानी 8 टाइम्स। तो ये जो आप दो दो पेयर उठा रहे हो एक रो में से टोटल 7 पॉसिबिलिटी बन रही है। अब टोटल 8 पेयर हैं तो कितनी पॉसिबिलिटी बनेगी? तो सर 7 7 7 7 7 7 8 बार, मतलब 7 8 ज़ा 56। तो अगर आपने इस तरीके से उठाए होंगे तो कितनी पॉसिबिलिटी बन रही है सर? 7 इंटू 8 तो यहां पर आ गया sir seven into eight plus, sir ये भी तो एक पॉसिबिलिटी है कि क्या पता मैंने इस तरीके से पिक किए हो, तो इस तरह से भी ये कितने बनेंगे सर, इस तरह से भी ये कितने बनेंगे सेवन, यानी कॉलम वाइज एक कॉलम में सेवन पेयर आप पिक कर सकते हो। अब कितने कॉलम है सर, एट कॉलम है, तो सेवन एट जा ये भी फिफ्टी सिक्स, तो यहां पर भी आ जाएगा सेवन इंटू एट। तो सर आपका आंसर कितना होगा, तो जब आप इसको कैलकुलेट करोगे, खैर देखो यहां पर डबल वन टू दिख भी रहा है, तो खैर ऊपर तो वन वन टू आना है, नीचे एक बार देखें सिक्सटी फोर सी टू, तो sixty four into sixty three divided by two, ये इसको कैंसिल आउट करेगा थर्टी टू पर, और टू थ्री जा सिक्स, लास्ट में सिक्स भी है, तो ठीक है जी यही आंसर है आपका, that is double one two upon में टू जीरो वन सिक्स। कितने बच्चों ने आंसर किया इसका, कितने बच्चे हैं जो इस क्वेश्चन का आंसर कर चुके हैं, एक बार मैं चैट के थ्रू देख लेता हूं। डन है, समझ आ गया सभी को पहला क्वेश्चन, ठीक है। तो ये था सर आज का xat 23 का पहला क्वेश्चन, जो कि आपका पीएनसी या फिर Probability से रिलेटेड है। आते हैं आज के सेकंड क्वेश्चन पे, डन है। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अगला क्वेश्चन सर आपके सामने कुछ, अच्छा ये तो सेम ही आ गया। अगला क्वेश्चन आपके सामने xat 22 का Probability का। तो अगर मैं पीएनसी और Probability पे बात करूं तो हर साल एक एक क्वेश्चन ही मुझे देखने को मिले पीएनसी और Probability पे, राइट। वो कहीं ना कहीं Probability का क्वेश्चन कुछ इस तरह दे रहे हैं कि उसमें पीएनसी का यूज करवा रहे हैं, राइट। लेकिन ये श्योरिटी है कि क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, इसलिए आप लोग जरूर करना। इस सोच में मत रहना कि ओहो हो एक ही क्वेश्चन आ रहा है क्या फर्क पड़ता है। ऐसे क्या फर्क पड़ता है वाले एंगल से अगर मैं हर टॉपिक छोड़ने लग गया तो, तो फिर जी काम खराब है ना, इस चीज का ध्यान रखें, इसलिए पढ़ना जरूर है। अगला क्वेश्चन आपके सामने एक बार फटाफट से ट्राई करें। क्या बात, क्या नाम है, मितुषा, बारह को मितुषा, आपको अच्छा लगा सुन के। मतलब मैं ऐसे में रिप्लाई देना नहीं जानता यार, ठीक है। जैसे यूट्यूब पे कई बच्चे आते हैं और ऐसा थैंक यू वाला मैसेज लिखते हैं, तो उसमें एक अच्छा रिप्लाई क्या होना चाहिए वो मैं सीखूंगा, बट अभी फिलहाल इतना समझ लो कि बहुत खुशी होती है मुझे ऐसे मैसेजेस देख के, ठीक है। तो बहुत अच्छा लगा सुन के, आ, बढ़िया। अभी ये बोल सकता हूँ, अच्छे अच्छे रिप्लाई मैं सीखूँ, यूट्यूब पे सर्च करूंगा मैं, how to give the best reply on students comment related to their success, या चैट जीपीटी पे डालूंगा, ठीक है, फिर वो मुझे बताएगा ये रिप्लाई देना होता है, ठीक है। चलो ठीक है, फिलहाल सुन के अच्छा लगा।
हाँ जी, आगे आंसर आ गया सभी का। क्या क्या आंसर दे रहे हैं एक बार मैं देख लेता हूं। सत्यम बी, बी, पैम का कहना है बी, कुशाल बी, शुभम का कहना है सी। आमतौर पर बच्चे बी ऑप्शन कह रहे हैं, पर शुभम ने वहां पर सी ऑप्शन भी बोला है। तो चलो सर करते हैं बात। देखो क्या बाकियों ने कर लिया ट्राई? हाँ जी डन है। मैं कुछ चीजें मजाक में लिखता हूँ विश्वा, सीरियस ही हो गया। डन है, कर लिया सबने। चलो और कोई आंसर? बी कहना है सबका, बढ़िया। ओके यहां पर देखना, आई हैव फाइव टेन रुपीज के नोट, तीन मेरे पास बीस रुपए के नोट है और दो मेरे पास पचास रुपए के नोट है। इमेजिन कर लेना मेरा वॉलेट है, उसमें पांच दस दस रुपए के नोट है, तीन ट्वेंटी रुपीज के नोट है और दो पचास रुपए के नोट है। आपने क्या किया, उसमें से तीन नोट बाहर निकाले। अच्छा तीन नोट कोई से भी बाहर आ सकते हैं ना, क्या पता सर जो तीन नोट मैंने निकाले तीनों के तीनों ट्वेंटी के आगे, तीनों टेन रुपीज के आगे, एक टेन का, एक ट्वेंटी का, एक फिफ्टी का, सर कुछ भी हो सकता है। तो सर यहां पर नोट कितने हैं, दैट इज सर अगर मैं नोट देखूं तो यहां पर नोट कितने हैं, फाइव, थ्री और टू, कितने बने भाई, दस नोट बने। तो जब आप उसमें से तीन नोट बाहर निकालोगे तो कितने पॉसिबल, कितने पॉसिबल नोट है जो कि आप बाहर निकालोगे उस टाइम पर। तो सर दस में से तीन नोट बाहर निकाले, कितना बना, दैट इज टेन सी थ्री। तो यहां पर सर मतलब टोटल आउटकम कितने हो सकते हैं, टोटल पॉसिबिलिटीज कितनी बन रही है। तो सर Probability होता है हमारा फेवरेबल आउटकम अपॉन में टोटल आउटकम। अब सर यहां पर दस में से मैंने तीन नोट बाहर निकाले, उसके कितने केसेस बन सकते हैं, तो सर टेन सी थ्री, तो यहां पर आ गया आपका टेन सी थ्री। बट आप चाहते क्या हो, Probability किस चीज की निकालनी है कि एटलीस्ट नब्बे रुपए जो हैं वो आपके हाथ में है। कितने, कम से कम नब्बे रुपए आपके हाथ में आने चाहिए, नाइंटी रुपीज। तो उसके लिए काम करते हैं, जो सबसे बड़ा नोट है उसके हिसाब से चलते हैं। पहला कि सर मान लो मैंने दोनों पचास रुपए के नोट बाहर निकाले, पहला भी फिफ्टी अगला भी फिफ्टी, ठीक है। अच्छा पचास रुपए के दो ही नोट अवेलेबल हैं, तो पचास रुपए के मैक्सिमम दो नोट आप निकाल सकते हो। अब जो तीसरा नोट आपने निकाला, आपने मान लो वो दस रुपए का निकाला, बात बन गई, नब्बे रुपए से ऊपर चाहिए थे, मिल गए सर नाइंटी रुपीज से ऊपर मुझे। या ये भी हो सकता है कि सर दो फिफ्टी के लिए और एक ट्वेंटी का लिया, सर कंडीशन फुलफिल है, मैंने कहा हाँ बन रहे हैं वन ट्वेंटी, हो रहे हैं नब्बे रुपए से ऊपर, बढ़िया जी, खत्म। दो पचास के नोट में यही पॉसिबिलिटी थी। अब चलो एक पचास का नोट कर देता हूं कि एक आपने पचास का नोट निकाला और फिर आपने क्या किया, क्योंकि मुझे नब्बे रुपए पहुंचना थोड़ा मैक्सिमम है, तो फिर मैंने ट्वेंटी रखा और फिर मैंने दो ट्वेंटी के निकाले, नाइंटी बन गया।
फिर मैंने 50 लिया, 20 लिया, अब दो 20 नहीं एक 10 करो, नहीं सर ये गलत हो गया क्योंकि 80 बन रहा है यहां से तो। अब उसके बाद आप देखो मान लो पचास रुपए, अब आपने 50 वाला केस हटा दिया कि चलो सर 50 के दो नोट पे हमने केस उठाए, एक नोट पे हमने केस उठाया, ठीक है। अब चलो सर 50 को कैलकुलेशन से हटा दो, अब 20 और 10 के तीन नोट मैं निकालूंगा। और एक बात बताओ, क्या नब्बे रुपए से ऊपर निकल जाएंगे? तीन नोट निकालने, अगर तीनों 20 के भी निकाले ना तो भी 60 ही बनेगा और आपको 90 से ऊपर जाना है। तो सर यहां से बस ये तीन पॉसिबिलिटी मेरे सामने निकल के आ रही हैं, तीन पॉसिबिलिटी। अब यहां पर कितने केसेस होंगे वो देख लेते हैं कि सर इसके केसेस कितने बने। तो सर दो पचास के नोट है और मैं दोनों ही बाहर निकाल रहा हूं, two C two multiply. Sir दस के पांच नोट है, मैं एक नोट निकाल रहा हूं, तो सर फाइव सी वन, तो कितना हो गया सर वन इंटू फाइव, यानी पांच पॉसिबिलिटी यहां से आ गई। सर यहां पे अगर बात करें तो यहां पर टू सी टू, क्योंकि पचास रुपए के दो नोट है, बीस रुपए के तीन नोट है, यानी थ्री सी वन कितना बन गया वन इंटू थ्री, यानी कि तीन केस यहां से आ गए। सर यहां पे आ जाते हैं एक पचास का, तो दो में से एक पचास टू सी वन, और सर दो बीस के तीन है यानी कि थ्री सी टू, तो ये कितना हो गया सर यहां पर सर ये हो गया मेरा that is two into three, यानी कितना आ गया आपका दैट इज सिक्स आ गया। तो सर ये कितना हो गया मेरा छह पांच ग्यारह तीन पंद्रह, ठीक है फोर्टीन, सॉरी फोर्टीन आ गया। तो सर ये हो गया मेरा फोर्टीन। तो आपका आंसर क्या बना सर फोर्टीन अपॉन में ten into nine into eight divided by three into two into one. अगर मैं इसको सॉल्व करूं तो ये थ्री इसको कैंसिल आउट करेगा थ्री पे, ये टू इसे कैंसिल आउट करेगा फोर पे, थोड़ा और कर लो, टू इसे कैंसिल आउट करेगा सेवन पे, टू इसे कैंसिल आउट करेगा फाइव पे, तो सेवन अपॉन में कितना हो गया सिक्सटी, तो seven by sixty is the right answer, ठीक है। तो यहां पर सीधा सा फंडा था कि सर मुझे बेसिकली तीन नोट निकालने हैं। अब तीन नोट के कितने केसेस बन सकते हैं टेन सी थ्री, मुझे चाहिए नाइनटी से ऊपर, तो पहले एक्सट्रीम पकड़े पचास रुपए के दो नोट, अकॉर्डिंगली सॉल्व किया एंड आपके सामने तीन केस आए और तीनों में ये तीन पॉसिबिलिटीज आई, इनके केसेस कितने बनेंगे तो सर फिफ्टीन केसेस, सॉरी फोर्टीन केसेस बनेंगे। तो आंसर इस तरीके से सॉल्व करके सेवन बाय सिक्सटी डन है। चलो नेक्स्ट पे आते हैं। अगर बोला नहीं है आइडेंटिकल तो आपको आइडेंटिकल नहीं मानना। अगर यार नोट के कई बार सीक्वेंस भी तो पीछे अलग होते हैं ना, अब सारे नोट सिमिलर कैसे हो सकते हैं? हर नोट के पीछे एक वो होता है ना, वो क्या कोड सा एक नंबर लिखा होता है बड़ा सा, तो अकॉर्डिंगली डिसाइड कर सकते हैं ना, दो अलग अलग दस के नोट हैं, ठीक है। डन, क्लियर। चलो सर नेक्स्ट पे आ जाओ, ठीक है, नेक्स्ट पे आना और एक बार ट्राई करना।
राजीक, अभी कोई प्लान नहीं है मेरा, अगर सीमेट 24 से रिलेटेड कुछ प्लान हुआ तो मैं आपको जरूर बता दूंगा, ठीक है। अभी तो मेरा प्योर फोकस कैट 24 वालों पे है, एक बार ये जैट ओवर होगा तो पहले उन पे प्योरली डेडिकेट होकर के अच्छा अच्छा कंटेंट और अच्छे लेवल के क्वेश्चन बना के उनको पढ़ाने पर अभी मेन फोकस है, ठीक है। तो सीमेट का मैं लेकिन जल्दी ही बता दूंगा, क्योंकि कई बच्चों के मैसेज है, बहुत डिले नहीं करूंगा, जल्दी बता दूंगा कि मैं शुरू कर रहा हूं, नहीं कर रहा हूं, और अगर मैं अपनी साइड से कोई हेल्प कर सकता हूं तो वो किस तरह से सीमेट वालों को मैं हेल्प कर पाऊंगा वो मैं आपको जल्दी अपडेट दे दूंगा, ठीक है। चलो सर, क्वेश्चन क्या था? एक small store has five unit of a new phone model in stock, दो व्हाइट है, दो ब्लैक है, एक रेड है। Three customer arrive at the shop to buy a unit each, ठीक है, एक एक सिंपल सी गेम ये है। चलो पहले आप लोग ट्राई करो, पहले एक दो बच्चे और सॉल्व करो यार, इतना जल्दी मैं क्या सॉल्यूशन कराऊं, क्योंकि मेन है आपको भी समझ आना चाहिए। तो सर एक बार पहले आप लोग फटाफट से ट्राई करो। चलो आधा मिनट और ले लो। एक इसमें टाइमर वगैरह का भी तो फीचर होता है ना इस पे, ये जो नोटपैड है, एक क्लॉक है तो फील ले सकते हैं। ओह नहीं, तो ज़्यादा हो जाएगा, बाद में करेंगे, सीख कर आऊँगा मैं नेक्स्ट क्लास में, तब करेंगे सब चीज़ें। लाइव क्लास में ज़्यादा एक्सपेरिमेंट नहीं दिखाने चाहिए, कई बार इंसल्ट हो जाती है, इसलिए बेटर है पहले क्वेश्चन कर लो। क्या आंसर है आप सबका? Seven by nine, seven by nine, C C C, Ashmit C, Vishwa C, बढ़िया। देखते हैं जी, अब सही है गलत है उसके ऊपर बात करते हैं, मुद्दे पे आते हैं। गेम देखो सिंपल है, क्या कहना चाह रहा है, एक स्मॉल स्टोर, उसके पास पांच यूनिट ऑफ न्यू फोन है, मतलब मेरे पास पांच फोन है बेसिकली, उसमें से दो है, मेरे पास जो फोन है उसमें दो व्हाइट है, दो ब्लैक है, एक रेड है, ठीक है। मेरे पास पांच फोन पड़े, दो व्हाइट, दो ब्लैक, एक रेड। अब हुआ क्या कि तीन कस्टमर मेरी शॉप पर आए इस सोच के साथ कि वो एक फोन खरीदेंगे, पर हर बंदा एक पर्टिकुलर चॉइस के साथ आया है कि मैंने तो एक पर्टिकुलर कलर का ही फोन खरीदना है, अदरवाइज मैं नहीं खरीदूंगा। जैसे अगर कोई कस्टमर आया, आपने बताया देखिए जी ये फोन है, इसमें ये फीचर वो फीचर, इतने एमबी ये जीबी, ऐसे ऐसे करके पूरा एक्सप्लेन किया, उसने बोला नहीं नहीं हमें ये सब नहीं पता, हमको तो काले रंग का फोन चाहिए, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि वो अपने माइंड से एक कलर सोच के आया हुआ है, उसके लिए कलर बहुत मैटर करता है। अगर अगर वो कलर नहीं मिलेगा तो फोन नहीं खरीदेगा, पहले एक कलर वो सोच के बेसिकली आया है। All the three customer are equally likely to have chosen any of the three colour, वो तीनों में से कोई भी कलर ले सकते हैं, उनका मन है, व्हाइट ब्लैक रेड तीनों में से कुछ भी उठा सकते हैं। व्हाट इज द Probability कि जो स्टोर वाला यानी कि जो मैं हूं, मैं इन कस्टमर्स की जो नीड है उसको सेटिस्फाई कर पाऊंगा। मतलब मेरे पास अगर देखें तो सफिशिएंट अमाउंट ऑफ फोन नहीं है, राइट। तो अब जो पहला कस्टमर मेरी शॉप में आया वो इन तीन में से कोई भी कलर की डिमांड कर सकता है, व्हाइट ब्लैक रेड तीन में से कोई भी डिमांड कर देगा। यानी जो पहला कस्टमर आया उसके पास तीन ऑप्शन है, ठीक है, वो इन तीन में से कुछ भी डिमांड कर सकता है, व्हाइट ब्लैक रेड। अगला जो कस्टमर आया वो भी तीन में से कुछ भी डिमांड कर सकता है, व्हाइट ब्लैक रेड कुछ भी डिमांड कर सकता है। और जो तीसरा वाला आया वो भी तीन में से कुछ भी डिमांड कर सकता है। तो इस तरीके से यहां पर जो टोटल आउटकम है वो बन गए 27, मतलब 27 पॉसिबिलिटीज मेरे सामने होनी चाहिए। क्या कहना चाह रहे हो सर, 27 पॉसिबिलिटी मतलब क्या? मतलब ये कि मान लो पहला पर, अ, कस्टमर आया, उसने बोला व्हाइट चाहिए, अगले ने बोला व्हाइट कलर, अगले ने बोला व्हाइट कलर, ये एक पॉसिबिलिटी है जिसको मैं फिलहाल सेटिस्फाई नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास सिर्फ दो व्हाइट कलर के फोन है। या मान लो जो कस्टमर आए उसमें पहले वाले ने बोला व्हाइट कलर, अगले ने बोला रेड, अगले ने बोला व्हाइट, ये मैं सेटिस्फाई कर दूंगा कंडीशन क्योंकि मेरे पास दो व्हाइट एक रेड है। या ये भी हो सकता है कि पहला वाला मांगे रेड, अगला वाला व्हाइट, अगला वाला व्हाइट, ये भी सेटिस्फाई हो जाएगा। या अगर मान लो पहले ने रेड, अगले ने रेड और अगले ने मांगा ब्लैक कलर, तो ये मैं सेटिस्फाई नहीं कर सकता क्योंकि मेरे पास एक ही रेड कलर का फोन है। तो इस तरीके से हमें देखना है कि ये जो तीन लेटर है, व्हाइट यानी डब्ल्यू, ब्लैक यानी बी, रेड मतलब आर, तो डब्ल्यू बी आर के कितने कॉम्बिनेशन बनेंगे, रिपीट, रिपीट भी हो सकता है, टोटल 27। अब इसमें से आप बस ये देखो कि कौन-कौन से ये 27 में से वो कौन से केसेस हैं जो आप फुलफिल नहीं कर सकते। तो आप क्या-क्या केसेस हैं जिनको फुलफिल नहीं कर पाओगे उसके ऊपर बात कर लेते हैं। पहला, पहला केस कि सर अगर मान लो सामने वाले तीनों बंदों ने व्हाइट कलर मांगा, क्योंकि मेरे पास तीन व्हाइट, तीन ब्लैक या तीन रेड नहीं है, तो सर मैं कंडीशन फुलफिल नहीं कर सकता, white white white, black black black, red red red, तो ये तो मेरे पास है ही नहीं सर, तीन रेड तीन ब्लैक तीन व्हाइट है ही नहीं। या सर मान लो सामने वाले ने, अब दो दो पे आ जाओ, अगर दो व्हाइट और तीसरा कलर कुछ भी मांगा मेरे पास अवेलेबल है, दो व्हाइट और तीसरा कलर कुछ भी मांगा मेरे पास अवेलेबल है, दो ब्लैक और तीसरा कलर कुछ भी मांगा मेरे पास अवेलेबल है, और दो रेड मेरे पास अवेलेबल नहीं है, तो रेड के केसेस देखो, तो sir red red white red white red white red red, उसके बाद sir red red black red black red black red red, ये मैं फुलफिल नहीं कर सकता। हाँ, सिंगल कोई कलर लेगा वो मैनेज हो जाएगा। तो कितने केस बने सर? एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ। तो ये नौ केसेस मैं फुलफिल नहीं कर सकता। ट्वेंटी सेवन पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं, पर उनमें से नाइन पॉसिबिलिटी मेरी शॉप पर फुलफिल नहीं होगी। तो मैं कितनी पॉसिबिलिटीज को फुलफिल कर पाऊंगा? ये टोटल नाइन में से कितनी पॉसिबिलिटीज मैं फुलफिल कर सकता हूं? तो ट्वेंटी सेवन में से नाइन गया, एटीन पॉसिबिलिटीज मैं फुलफिल कर सकता हूं। तो Probability क्या बनेगी? टोटल पॉसिबिलिटी सत्ताईस है और इन सत्ताईस में से एटीन पॉसिबिलिटीज मैं फुलफिल कर सकता हूं। तो आंसर कितना बनेगा सर? आप कैंसिल आउट कर दो, टू बाय थ्री बनेगा। क्या ये बात क्लियर है सभी को? एक बार बताना, एक बार चैट के थ्रू बताना, क्लियर है सभी को? कोई डाउट तो नहीं? क्योंकि काफी बच्चों ने गलत ही आंसर दिया था, पर समझ आया। आ, सिद्धि, हाँ जी, मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ, मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ दिल्ली में कनाट प्लेस में सेंटर है अनअकैडमी का, दिल्ली के कनाट प्लेस वाले सेंटर पर मैं ऑफलाइन पढ़ाता हूँ, ठीक है। तो अगर आपको पढ़ना है वहाँ आ सकते हैं। लेकिन मैं ऑनेस्टली सजेस्ट करूंगा यार आप सभी को कि अगर जैसे एक बच्चा पूछ भी रहा था, पता नहीं शायद मथुरा या कहाँ कह रहा था कि मैं दिल्ली, मुझे ऐसा लग रहा था इतनी हेडेक मत लो, क्योंकि ऑनलाइन भी तो अवेलेबल है ना, और ऑनलाइन में अच्छी खासी क्लास होती है, ऐसा कुछ नहीं है। अगर आपने सब्सक्रिप्शन आप, मे भी आपके पास नहीं था, तो अगर आप सब्सक्रिप्शन वगैरह लेके पढ़ोगे आपका टाइम बहुत ज्यादा बच जाता है। इतना स्ट्रगल करने की जरूरत नहीं है। मैं यही राय दूंगा सभी बच्चों को कि मैं, कि भाई मैं जो हूं, मैं दिल्ली में सीपी सेंटर पढ़ाता हूं, अब आकर के आप स्पेशली दिल्ली में फिर सीपी सेंटर, मुझे लगता है यार इतना परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि मेन है पढ़ना, वो मैं ऑनलाइन भी पढ़ा रहा होता हूँ। और बस आपको अपना माहौल घर का थोड़ा ठीक ठाक बना के रखना है। माहौल से मेरा मतलब है ये नहीं कि लोगों के बिहेवियर नहीं, ऐसे ऊंची आवाज में बात नहीं करते, माहौल मत खराब करो घर का। माहौल से मेरा मतलब है कि आपका एक कमरा छोटा सा या जैसा भी, वहां पर एक टेबल चेयर और आपका लैपटॉप और आपका फोन और आपकी किताबें, ऐसे करके एक सेपरेट जगह होनी चाहिए बस, ठीक है। तो इतना अगर आप कर लो वो भी बेटर है, ठीक है। ऑनलाइन क्लासेस हैं, वीक में तीन से चार बार मेरी क्वांट्स की क्लास होती है कैट ट्वेंटी फोर वालों के साथ, तो ठीक है, डन है। तो बस इसका ध्यान रखना, अदरवाइज ट्रैवलिंग वगैरह में बहुत टाइम वेस्ट हो जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी सेवन कैसे हुआ फिर यार, मेरे को क्या नाम है आपका, शुभजीत। शुभजीत, फिर मेरे को एक एक केस लिख के दिखाने पड़ेंगे। आप ऐसे समझ लो शुभजीत कि सामने वाला तीन कलर के ऑप्शन है।
एक हो सकता है सामने वाला आके आपसे बोले जी व्हाइट कलर का फोन दो, अगला वाला भी बोले व्हाइट, अगला वाला भी बोले व्हाइट, या एक बोले जी ब्लैक कलर, एक बोले ब्लैक, एक बोले ब्लैक, एक बोले रेड, एक बोले रेड, एक बोले रेड, या पहला व्हाइट व्हाइट रेड, या रेड व्हाइट रेड, ऐसे ऐसे करके पॉसिबिलिटीज बनेंगी। तो बेसिकली जो पहला कस्टमर आएगा वो आपसे व्हाइट, रेड या ब्लैक इन तीन में से कुछ भी डिमांड कर सकता है, तीन केसेस। अगला वाला व्हाइट, रेड या ब्लैक में से कुछ भी डिमांड कर सकता है, तीन केसेस। अगला वाला भी व्हाइट, ब्लैक या रेड में से कुछ भी डिमांड कर सकता है, तीन केसेस। तो इस तरह से जो टोटल केसेस बने वो 27 केसेस बने। क्योंकि अगर देखो मैंने आपको क्या करा, मैंने आपको तीन एक्टिविटी परफॉर्म करने को बोली कि भाई ये पहला कस्टमर है, सेकंड है, ये थर्ड है। पहला वाला तीन में से कोई भी कलर मांगेगा, अगला वाला तीन में से कोई भी कलर, अगला वाला तीन में से कोई भी कलर। तो बताओ कितनी पॉसिबिलिटी बनी? तो आप कहोगे सर 27 पॉसिबिलिटी बनी। मैंने कहा क्यों? क्योंकि आपने कहा सर पहला वाला तीन में से कुछ भी मांग सकता है, तीन पॉसिबिलिटी, अगला वाला तीन में से कुछ भी तीन, नेक्स्ट वाला भी तीन, और मुझे तीनों को ही, तीनों का रिजल्ट लिखना है, मुझे तीनों एक्टिविटी परफॉर्म करनी है, तो बीच में मल्टीप्लाई आएगा। परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन जब हम लोग करते हैं तो एक होता है मल्टीप्लीकेशन रूल, एक होता है एडिशन। अगर आपको लगे तीन में से कोई एक एक्टिविटी करनी है तो प्लस का साइन आएगा, अगर आपको लगे तीनों एक्टिविटी करनी है तो बीच में मल्टीप्लाई का साइन आएगा। तो इसलिए मैंने 27 लिखा था। डन है शुभजीत, एक बार बताओ क्लियर? इसका आंसर क्या है आप सबका, अगर इस क्वेश्चन को सॉल्व किया है? आया किसी बच्चे का आंसर? वेट करूं मैं एक मिनट का और? चलो मैं एक मिनट और वेट कर रहा हूं, करो फटाफट फटाफट सॉल्व, क्योंकि अभी मुद्दा है ना कि यार कराने को मैं एकदम से करा सकता हूँ, लेकिन मैं पॉइंट यही है कि आपका थॉट प्रोसेस इंप्रूव होना चाहिए, और अगर मैं ऐसे ही क्वेश्चन दिखा के फटाक से सॉल्व करा दूं तो फायदा नहीं है, ठीक है। PYQs का मजा तभी है ना कि पहले आप ट्राई करो, नहीं हुआ तो फिर मैं करूंगा, ठीक है। ये अगला ऑप्शन मैंने पूरा नहीं लिखा है, नहीं ठीक है, ठीक है, नहीं नहीं सही है, ऑप्शन सारे सही है। ओके, अश्मित का कहना है 0.8, प्रशांत का कहना है सी, सी यानी 0.94, और माइंडफुलनेस 0.94। बहुत बढ़िया, सही है जी। अब तक तो खैर सबके गलत है, अभी तक तो सबके गलत है। बाकी ये 0.87 वाला कौन है? सिद्धि एंड पैम, सही है जी, 0.87 सही है। पर कैसे सही है सर, कैसे सही है उस पर बात करो, ये तो हमें भी पता लग गया सही है। चलो सर ध्यान से सुनना बात को। देखो <clears throat> गेम क्या है वो समझते हैं। गेम ये है, Ashok has a bag containing 40 cards. Ashok के पास एक बैग है और उसमें 40 कार्ड है और नंबर है 1 से 40 तक। एक लड़का अशोक नाम का इमेजिन करो, उसके बैग में 40 कार्ड है, 1 2 3 4 5 6 से 40 तक सबके ऊपर एक एक काउंटिंग लिखी हुई है। फिर उसके बाद है कौन, अच्छा कोई भी दो कार्ड जो है वो सेम इंटीजर के नहीं है, मतलब 40 कार्ड है और 40 अलग अलग नंबर है। लाइकवाइज उसकी जो सिस्टर है शिल्पा, अब शिल्पा को इमेजिन करते हैं, उसके पास 5 कार्ड है और लिखा हुआ है 1 2 3 4 5। किसी भी दो कार्ड पे सेम नंबर नहीं है, मतलब 5 कार्ड है, पहले पे 1, एक पे 2, एक पे 3, एक पे 4, एक पे 5। बढ़िया, दो बच्चे बैठ गए अगल बगल। अब उनकी मदर आती है लता, और वो क्या करती है, randomly draw one card from Ashok का बैग और एक कार्ड लेते हैं शिल्पा के बैग से और दोनों नंबर को लिखती हैं। अगर लता डिवाइड करे अशोक के बैग में से जो कार्ड निकाला, अगर वो उसको डिवाइड करती है जो शिल्पा के बैग में से कार्ड निकाला उससे, तो जो रिमाइंडर आएगा आपका रिमाइंडर 2 से बड़ा नहीं होगा। 2 से बड़ा नहीं होगा मतलब आपका जो रिमाइंडर है वो 0, 1 या 2 आ सकता है, 0, 1 या 2 आ सकता है रिमाइंडर। तो उसने क्या किया, अशोक के बैग से कार्ड निकाला, शिल्पा के बैग से कार्ड निकाला, अशोक के नंबर को शिल्पा के नंबर से डिवाइड किया और देखा कि रिमाइंडर 2 से बड़ा नहीं आ रहा, मतलब रिमाइंडर 0, 1 या 2 आ रहा है। तो इमेजिन करते हैं यहां पे शिल्पा कॉमा अशोक, तो मान लो शिल्पा के बैग से उसने निकाला कार्ड, क्या कार्ड निकाला, शिल्पा के बैग से उसने कार्ड निकाला 1, फिर अशोक के बैग से कार्ड निकाला, शिल्पा के बैग से जो कार्ड आया वो 1 है, और जो अशोक के कार्ड से, सॉरी अशोक के बैग से जो कार्ड आया है उसको वो क्या कर रही है, 1 से डिवाइड कर रही है। अब भाई अगर वो 1 से किसी को भी डिवाइड करेगी, अगर वो 1 से किसी को भी डिवाइड करेगी तो वो तो पूरा ही डिवाइड हो जाना है। तो अगर यहां पर, अगर यहां पर सर शिल्पा के बैग से आया 1, अगर शिल्पा के बैग से आया 1 तो अशोक के बैग से सर 1 टू 40 कुछ भी आ सकता है। तो कितनी पॉसिबिलिटीज बनी सर, 40 पॉसिबिलिटी तो ये उठा लो पहले आप, ठीक है, कितनी आ गई, दैट इज 40। यहां तक बात क्लियर है, मतलब 40 केसेस। कौन से 40 केसेस, 1 1 1 2 1 3 1 4 1 5 1 6 1 7 से 140 तक, टोटल 40। अच्छा यहां पर टोटल आउटकम कितने बनेंगे सर, यहां पर टोटल आउटकम बन रहे होंगे अगर टोटल आउटकम देखें तो यहां पर जो टोटल आउटकम बनेंगे वो कितने बनेंगे? तो सर वो क्या कर रही है, एक तो अशोक के बैग में से कार्ड निकाल रही है और एक शिल्पा के बैग में से। अशोक के बैग में से वन टू फोर्टी कुछ भी आ सकता है, यानी टोटल चालीस पॉसिबिलिटी। शिल्पा के बैग में से वन टू फाइव कुछ भी आ सकता है, मतलब पांच पॉसिबिलिटी। और एक्टिविटी से दोनों परफॉर्म करनी है, दोनों के बैग से जो नंबर आ रहा है उसको नोट डाउन कर रही है, मतलब दोनों काम कर रही है, तो मल्टीप्लाई आएगा और बना कितना दो सौ, यानी यहां पर सर दो सौ केसेस पॉसिबल है। सर दो सौ कैसे? जैसे मैं जो एग्जाम्पल बोलूंगा, पहले शिल्पा का नंबर फिर अशोक का नंबर मैं बोल रहा हूं। जैसे one thirty nine, one five, one six, Shilpa के बैग से टू आया, अशोक के बैग से थर्टी एट आया, तो टू कॉमा थर्टी एट। शिल्पा के बैग से फाइव आया, अशोक के बैग से सेवन आया, फाइव कॉमा सेवन एक पॉसिबिलिटी है। शिल्पा के बैग से थ्री आया, अशोक के बैग से ट्वेंटी आया, तो थ्री कॉमा ट्वेंटी एक पॉसिबिलिटीज है। तो ऐसे करके टोटल दो सौ पॉसिबिलिटी बन रही है। समझ गए ना बात, कैसे दो सौ बन रही है? शिल्पा के बैग का नंबर और अशोक के बैग का नंबर, टोटल दो सौ पॉसिबिलिटी। पर वो जो चाहती है, वो चाहती है कि जब मैं अशोक के नंबर को शिल्पा के नंबर से डिवाइड करूं तो रिमाइंडर दो से बड़ा नहीं आना चाहिए। तो इन दो सौ में से कितनी पॉसिबिलिटी है जो कि इस कंडीशन को फुलफिल कर रही है? तो सर शिल्पा के बैग से अगर वन निकाला और फिर अशोक के बैग से कोई भी नंबर निकाले, वन उस नंबर को डिवाइड कर देगा। तो शिल्पा के बैग से वन और अशोक के बैग से वन टू फोर्टी कुछ भी आ जाए बात बन जाएगी। तो बने टोटल चालीस केस। उम्मीद है कि ये बात पकड़ में आ गई होगी सभी के। टोटल फोर्टी केसेस बने। कैसे बने इसको ऐसे भी लिख सकते हो कि सर शिल्पा के बैग से नंबर कितना लिया है मैंने, एक ही ले रहा हूं अभी मैं, और यहां वन टू फोर्टी कुछ भी आ सकता है। तो सर ये हो गया टोटल चालीस केस। मान लो सर शिल्पा के बैग से निकाला दो, अगर शिल्पा के बैग से टू आया है, अगर शिल्पा के बैग से टू आया तो अगर हम किसी भी नंबर को दो से डिवाइड करते हैं, यानी अशोक के नंबर को अगर शिल्पा के बैग से दो आया है तो अशोक के नंबर को दो से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, या तो जीरो आएगा या फिर वन आएगा। और कंडीशन फुलफिल हो रही है क्योंकि उसने बोला था रिमाइंडर दो से ज्यादा नहीं होना चाहिए। और अगर आप किसी भी नंबर को दो से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर या तो जीरो आता है वन आता है। यानी शिल्पा के बैग से टू निकाला तो अशोक के बैग से कोई भी नंबर निकाल लो, रिमाइंडर दो से बड़ा नहीं आने वाला। तो अगेन यहां पर कितने केसेस बने, शिल्पा के बैग से एक नंबर ही लिया है मैंने, दैट इज टू, तो शिल्पा के बैग से एक ही नंबर उठाया मैंने और वो नंबर है टू, और अशोक के बैग में से चालीस में से कोई भी नंबर, तो यहां पर भी बन गए सर चालीस केसेस। अब सर मान लो शिल्पा के बैग से निकाला तीन, तो अशोक के बैग के नंबर को शिल्पा के नंबर यानी थ्री से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आएगा जीरो, वन या टू आएगा। भाई तीन से डिवाइड करने पे दो से बड़ा रिमाइंडर तो आएगा नहीं, तो सर यहां पर भी सारे केसेस फुलफिल हो जाएंगे। अशोक का कोई भी नंबर उठा के शिल्पा के नंबर तीन से डिवाइड करो, रिमाइंडर दो से बड़ा नहीं आएगा। तो सर यहां पर भी सारे केसेस वैलिड जा रहे हैं। तो शिल्पा के बैग से एक ही नंबर ले रहा हूं मैं थ्री, और अशोक के बैग से चालीस में से कोई भी नंबर उठा लो, अगेन वन ट्वेंटी केसेस हमारे फेवर में।
अब आगे बढ़ते हैं सर, अब आते हैं हम लोग किस पे, दैट इज चार पे। अब सर अगर मान लो शिल्पा के बैग से जो नंबर निकाला गया वो नंबर आया फोर। अब अशोक के नंबर को अगर चार से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर आएगा जीरो, वन, टू या फिर थ्री। पर सर ये थ्री नहीं आ सकता, थ्री नहीं आ सकता। तो अब आपको कौन से केसेस हटाने हैं? आपको वो केसेस हटाने हैं, अशोक के बैग के वो नंबर हटा दो, यानी वो नंबर कंसीडर नहीं होंगे जिन्हें कि चार से डिवाइड करने पे तीन रिमाइंडर आता है। चार से डिवाइड करने पे तीन रिमाइंडर आता है। तो यार अगर मैं ये चीज चेक करूं कि कितने नंबर ऐसे हैं जिनको चार से डिवाइड करने पे तीन रिमाइंडर आता है, यानी मैं कौन सी फॉर्म के नंबर नहीं चाहता हूं इस वक्त, मैं चाहता हूं सर मुझे इस फॉर्म के नंबर नहीं मिलने चाहिए कि चार से डिवाइड करने पे तीन रिमाइंडर, यानी कि फोर के प्लस थ्री, इस फॉर्म के नंबर मुझे नहीं मिलने चाहिए, क्योंकि शिल्पा के बैग से निकाला चार तो तीन रिमाइंडर नहीं आना चाहिए, मतलब फोर के प्लस थ्री इस फॉर्म के नंबर मुझे नहीं चाहिए। इस फॉर्म से बनने वाला सबसे पहला नंबर कौन है सर? इस फॉर्म से बनने वाला सबसे पहला नंबर है थ्री, फोर जीरो जीरो और प्लस थ्री यानी थ्री। और लास्ट में कौन सा नंबर होगा, क्योंकि चालीस से ऊपर नहीं जाना, अशोक के बैग में टोटल चालीस नंबर तक है, तो फोर, अगर आप के की जगह नाइन ले लो तो फोर नाइन जा थर्टी सिक्स में तीन ऐड करो यानी थर्टी नाइन। आप सबको ये पता है ना कि एपी में, एपी में अगर नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है, अगर कोई सीरीज एपी में जा रही है और आपको नंबर ऑफ टर्म्स निकालनी है तो फॉर्मूला क्या होता है, last term minus first term divided by the difference plus one. ये सीधा सीधा फॉर्मूला होता है। अब अगर मैं बात करूं फोर के प्लस थ्री इस फॉर्म से बनने वाले नंबर, तो के की जगह जीरो डालो तीन आएगा, के की जगह वन डालो कितना आएगा सेवन, के की जगह टू डालो कितना आएगा आपका इलेवन आएगा। आ रही है बात पकड़ में? तो अगर आप देखो एपी बनेगा और लास्ट कहां तक जाओगे, तो के की जगह अगर आप नाइन लिख दो, के की जगह अगर आप नाइन लिख दो तो नाइन फोर जा थर्टी सिक्स और थ्री यानी थर्टी नाइन। तो हमें सिर्फ फर्स्ट और लास्ट नंबर से मतलब है। तो अगर ये नंबर फोर के प्लस थ्री है तो ऑब्वियसली यहां एपी बनेगी जो कि बनेगी three seven eleven thirty nine. तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने बनेंगे, last term minus first term divided by the difference जो कि चार का है और प्लस वन, तो कितना आएगा, टोटल दस नंबर आएंगे, टोटल दस नंबर। तो यहां पे अगर मैं देखूं तो फोर के प्लस थ्री इस फॉर्म के नंबर मुझे नहीं लेने भाई, इस फॉर्म के कितने नंबर बनेंगे सर, एक थ्री बनेगा, एक सेवन बनेगा और लास्ट में थर्टी नाइन बनेगा। तो कितने नंबर बन गए sir, thirty nine minus three divided by four plus one यानी टोटल दस नंबर बन गए। तो सर अगर आप शिल्पा के बैग से चार लोगे ना तो अशोक के बैग से दस नंबर ऐसे हैं जो आप नहीं ले सकते।
बाकी सारे नंबर लो, अशोक के बैग के नंबर, उन्हें चार से डिवाइड करो, रिमाइंडर जीरो वन टू आएगा। पर आप अशोक के बैग से वो नंबर नहीं उठाओगे जिसमें कि तीन रिमाइंडर आ जाए। तो अशोक के बैग में ऐसे कितने नंबर हैं जिसे चार से डिवाइड करने पे तीन रिमाइंडर आएगा? सर टोटल दस नंबर है। आगे बात पकड़ में, तो यहां पर दस नंबर आप नहीं ले सकते, तो कितने नंबर ले सकते हो? तो सर शिल्पा के बैग से एक ही नंबर लिया चार, लेकिन अशोक के बैग में टोटल चालीस नंबर है, उसमें से दस नंबर मैं नहीं ले सकता, तो टोटल तीस नंबर ले सकता हूं, मतलब थर्टी आ गया यहां से। उम्मीद है कि ये बात क्लियर है सभी को, राइट? यहां तक पूरी पिक्चर क्लियर है। चलो सर अब आ जाओ पांच पे। ध्यान रखना टोटल आउटकम दो सौ है, मेन फेवरेबल निकालना है, और फेवरेबल अभी तक कितने बन चुके हैं सर? वन है तो चालीस, टू है तो चालीस, थ्री है तो चालीस, चार के केस में तीस, तो सर फोर्टी, फोर्टी, फोर्टी और थर्टी। इतना नीचे दिख रहा है ना? हाँ। चलो सर आगे बढ़ते हैं, थोड़ा सा हटा देता हूं इसे। अब उसके बाद एक काम करते हैं सर, शिल्पा के बैग से निकालते हैं नंबर कितना, पांच, ठीक है। अब शिल्पा के बैग से लेते हैं नंबर पांच। अगर मैंने शिल्पा के बैग से उठाया नंबर पांच, तो अशोक के नंबर को जब मैं पांच से डिवाइड करूंगा तो रिमाइंडर आएगा जीरो, वन, टू, थ्री या फोर। तो आप सर तीन और चार नहीं ले सकते क्योंकि रिमाइंडर दो से बड़ा नहीं आना चाहिए। तो अशोक के बैग से कौन से नंबर आप नहीं उठाओगे? तो सर ये जो अशोक है, इस अशोक के बैग से कौन से नंबर है जो मुझे नहीं लेने? तो सर पांच के मल्टीपल यानी फाइव के मल्टीपल से तीन ज्यादा, एक तो ये वाले नंबर, और एक सर पांच के मल्टीपल से चार ज्यादा, ये दो कैटेगरी ऑफ नंबर मुझे नहीं उठाने। कितने नंबर बनेंगे ऐसे? तो सर यहां पर अगर आप देखो पांच के मल्टीपल से तीन ज्यादा, जैसे कि तीन, फाइव फोर थ्री एट, और लास्ट में कितना आएगा, क्योंकि चालीस से ऊपर नहीं जाना, तो फाइव सेवन जा थर्टी फाइव और थ्री यानी थर्टी एट। कितने नंबर बने ऐसे sir? Thirty eight minus three divided by five plus one, यानी टोटल आठ नंबर बने। यहां पर क्या आएगा सर? यहां पर आएगा चार, फिर आएगा नौ, और लास्ट में कितना आएगा? थर्टी नाइन। कितने नंबर बने sir? Thirty nine minus four divided by five और प्लस में वन, तो कितना आ गया? आठ नंबर। तो टोटल सोलह नंबर आप अशोक के बैग से नहीं ले सकते। तो अशोक के बैग से कितने नंबर लोगे? तो फोर्टी में से सिक्सटीन हटाओ, यानी चौबीस नंबर आप अशोक के बैग से ले सकते हो। तो शिल्पा के बैग से एक नंबर, अशोक के बैग से चौबीस, टोटल बने ट्वेंटी फोर केसेस। तो कितना हो गया सर यहां पर? तो Probability होती है फेवरेबल अपॉन टोटल। फेवरेबल कितनी है सर? ये हो गया वन सेवेंटी फोर डिवाइडेड बाय दो सौ, तो कितना आंसर आएगा? इसको डिवाइड करोगे तो सर zero point eight seven answer आएगा। उम्मीद है कि ये बात पकड़ में आई होगी। बाकी इसमें मैंने केसेस बना बना के दिखाए क्योंकि मैं आपकी समझ क्लियर करना चाहता हूं। और ये भी बात ध्यान रखना, कई बार ना, जैसे कई बार चैट में बच्चे लिखते हैं कि ये ऐसे हो जाता वैसे हो जाता। देखो यार बात को समझो, मेरा काम यहाँ ना आपके आगे शोचाबाजी करना नहीं कि देखो ये ये शॉर्टकट आ गया आंसर, ये ये शॉर्टकट आ गया आंसर, वो रट्टे मार शॉर्टकट करा दूं, ऐसे नहीं कि वो मुझे पता नहीं है।
लेकिन मुझे लगता है कि यार उस शॉर्टकट का रीजन भी तो पता हो बच्चे को, इसलिए अगर कहीं पर कोई रट्टा मार शॉर्टकट होता है तो पहले मैं उसका रीजन बताता हूं, और कोई चीज अगर एक्सप्लेन करनी है तो मेरा काम एक्सप्लेन करने का है। अब मान लो ये थॉट प्रोसेस किसी के दिमाग में आ चुका है तो वो इतना डिटेल में नहीं लिखेगा, पर मैं आपके साथ का नहीं हूं ना कि हम दोनों में कोई कंपटीशन हो रहा है कौन जल्दी सॉल्व करेगा। मेरा काम पढ़ाने का है तो मैं आपको हर एक चीज बताऊंगा, देखो इस वजह से मैं ये आंसर लिख रहा हूं, ठीक है। तो उस रीजन को एक्सप्लेन करने में टाइम लग रहा होता है, तो इस चीज को समझना, ठीक है। बाकी जाहिर सी बात है कि यार अगर किसी को किसी का सॉल्यूशन पता है तो इतना थोड़ी लिख रहा होगा। अगर मेरे को एक क्वेश्चन मिल जाए तो मैं इतनी सजावट थोड़ी करूंगा कि देखो जी यहां से, अच्छा यहां से वन टू पांच, अच्छा यहाँ वन टू फोर्टी, तो अच्छा इसलिए फाइव इंटू फोर्टी, अच्छा इसलिए दो सौ, ये सब टाइम पास मैं थोड़ी करूंगा यार। लेकिन मेरा काम सिखाने का है, पढ़ाने का है, तो मैं तरीके से एक एक चीज को बता रहा हूं, ठीक है। इस चीज को समझना। ये बात क्लियर है सभी बच्चों को? यस नो, एक बार चैट के थ्रू बताओ। पांच तक इसलिए लिया है मैंने रविंद्रा क्योंकि शिल्पा के बैग में जो नंबर है ना वो सिर्फ फाइव तक है। शिल्पा के बैग में जो नंबर है वो फाइव तक है और अशोक के बैग में चालीस तक है। और क्वेश्चन में यह बोला गया था कि अशोक के बैग का जो नंबर है उसे शिल्पा के बैग के नंबर से डिवाइड करना है और रिमाइंडर आना चाहिए जीरो वन टू। तो इसलिए मैं जो पहले प्रेफरेंस दे रहा हूं वो मैं शिल्पा के नंबर को दे रहा हूं एंड देन अशोक के नंबर को। शिल्पा के बैग से वन लूंगा तो अशोक के बैग से वन टू फोर्टी कुछ भी आ जाएगा क्योंकि वन सबको डिवाइड करता है। शिल्पा के बैग से टू लूंगा तो अशोक के बैग से वन टू फोर्टी कुछ भी आ जाएगा क्योंकि टू से आप किसी भी नंबर को डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर दो से ज्यादा नहीं होगा। अगर आप शिल्पा के बैग से तीन उठाओगे तो यहां आप वन टू फोर्टी कुछ भी ले सकते हो क्योंकि शिल्पा के बैग में जो नंबर है वो एक से लेकर के पांच तक है और अशोक के बैग में एक से लेकर के फोर्टी तक है। लेकिन शिल्पा के बैग, क्योंकि तीन लेने पर वन टू फोर्टी कुछ भी ले सकता हूं क्योंकि किसी भी नंबर को थ्री से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर कभी भी दो से बड़ा नहीं आता, कंडीशन फुलफिल हो रही है। लेकिन जब मैं शिल्पा के बैग से चार लूंगा तो चार के केस में रिमाइंडर तीन भी आता है। तो मुझे वो केसेस हटाने हैं अशोक के बैग में से, वो केसेस हटाने हैं। कौन से केसेस हटाने हैं? जिसमें कि चार से डिवाइड करने पे तीन रिमाइंडर आ जाए, यानी ये वाली फॉर्म नहीं होनी चाहिए, यानी थ्री सेवन से लेकर के कितना, दैट इज फोर का मल्टीपल है ना, हाँ थर्टी सिक्स और थ्री थर्टी नाइन, तो thirty nine minus three divided by four plus one, यानी कि दस नंबर मैं अशोक के बैग से नहीं ले सकता। तो यहां पे अशोक के बैग से मैं चालीस नंबर ले रहा था तो चालीस केस, यहां पर भी चालीस ले रहा हूं, शिल्पा के बैग से एक नंबर, यहां चालीस में से कुछ भी चालीस केस, शिल्पा के बैग में से एक नंबर, यहां चालीस में से कुछ भी मतलब चालीस केस, शिल्पा के बैग से एक नंबर लिया मतलब कि फोर, एक ही नंबर लिया ना चार। अशोक के बैग में से आप ये दस नंबर नहीं ले सकते, मतलब तीस नंबर आप अशोक के बैग से उठा सकते हो, बने तीस केसेस। अब अगर आपने शिल्पा के बैग से लिया नंबर पांच, तो पांच के केस में रिमाइंडर जीरो आता है चलेगा, वन आता है चलेगा, टू आता है चलेगा, लेकिन तीन या चार रिमाइंडर नहीं आना चाहिए। तो इसलिए मैंने फाइव के प्लस थ्री और फाइव के प्लस फोर ये केसेस हटा दिए। फाइव के प्लस थ्री मतलब क्या, के की जगह जीरो डालो, तीन आठ और लास्ट में कितना थर्टी एट। कितने नंबर बने, thirty eight minus three divided by five plus one, यानी कितना बना सर आठ नंबर। यहां क्या बनेगा सर जीरो सॉरी फोर और लास्ट में क्या आ रहा होगा सर थर्टी नाइन। तो ये कितना हो गया thirty nine minus four divided by five plus one यानी आठ केसेस। तो ये टोटल सोलह नंबर आप अशोक के बैग से नहीं ले सकते। तो अशोक के बैग में चालीस नंबर है, चालीस में से सोलह हटाओ चौबीस नंबर, तो चौबीस पॉसिबिलिटी यहां से बनी। तो टोटल पॉसिबिलिटी कितनी बन गई, दैट इज ऐड किया वन सेवेंटी फोर। अच्छा Probability होती है फेवरेबल अपॉन टोटल। अशोक के बैग में से चालीस में से कोई भी नंबर आ सकते हैं और शिल्पा के बैग में से एक से पांच कोई भी नंबर आ सकता है, टोटल दो सौ, तो इसलिए अपॉन में दो सौ। उम्मीद है कि यार ये क्वेश्चन आपको सभी बच्चों को अच्छे से समझ आ गया होगा। डन है, आगे बढ़े। हाँ, हंड्रेड प्लस लाइक हुए नहीं क्या? हंड्रेड प्लस, कृपया हंड्रेड प्लस लाइक तक इस वीडियो को पहुंचाएं। देख लेना, अगर ठीक लगे तो वीडियो को लाइक कर देना। नंबर ऑफ लाइक से हमें भी अच्छा लगता है as a teacher, number of आपके कमेंट के थ्रू हमें भी अच्छा लगता है, तो हमारे मोटिवेशन के लिए लाइक कमेंट कर दिया करो, ज्यादा मत सोचा करो, ठीक है। अगर ठीक लगे तो जरूर कर दिया करो। इस क्वेश्चन पे आते हैं। ये क्वेश्चन हालांकि Probability आपका नहीं है, बट थोड़ा सा मतलब यू नो बॉल वगैरह से रिलेटेड है कि ये क्रिकेट बॉल है, टेनिस बॉल है, नम, और ये कौन सी है, रबड़ की बॉल है। अब क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन इतने ज्यादा मुझे नहीं मिल रहे थे प्रीवियस ईयर में, तो मेरा मन हुआ, मैंने कहा चलिए यार ये क्वेश्चन भी डिस्कस कर ही लेंगे। हालांकि ये Probability है पीएनसी का नहीं है, पर क्योंकि नंबर ऑफ क्वेश्चन बहुत कम मिल रहे थे, आ, हर साल में एक एक क्वेश्चन ही मुझे दिख रहा था, कहीं पर एक से मान लो दो हो गए मैक्सिमम, बट उससे ज्यादा नहीं थे, तो मुझे लगा यार सेशन थोड़ा लंबा करेंगे। तो एक लगा मेरे को कि हाँ यार बॉल वॉल से रिलेटेड है, अक्सर Probability पीएनसी में बॉल वॉल आती रहती है, चलो एक डिस्कस करा देंगे, ठीक है। तो एक बार ट्राई करना, सही है। अगर सर लाइक करने को बोले तो डिसलाइक करो, अगर सर सॉल्यूशन के वक्त बोले पांच से डिवाइड करो तो तुम चार से डिवाइड करो। सर बोले अगर किसी क्वेश्चन में यहाँ पे साइन यू नो ये वाला रूल लगेगा आप उल्टा लगाओ, अभी तो फेल हो गए, ठीक है। सर की बात क्यों सुननी है तुम्हें, जो वो बोले हमेशा उसका उल्टा करो, ठीक है। जो समझाए वो ना समझ के कुछ अलग समझना है, सही बात है। क्या नाम है इसका, निहाल महेश्वरी। <clears throat> क्या नाम है, सम गाय सर, स्टैटिस्टिक्स PYQ का भी सेशन होगा। अलजेब्रा के कराऊंगा यार अभी तो, खैर मैं आज सेकंड है ना, तीन दिन बचे तो अलजेब्रा के करा दूंगा या तो फिर मैं। एक बच्चे ने मैसेज भी किया था क्लॉक से रिलेटेड कि सर क्लॉक के क्वेश्चंस करा दो जो PYQ है, तो थोड़ा क्लॉक के PYQs के ऊपर एक बार। आगे आंसर आप सबका क्या आंसर आया? Hello Gopal and pitch crafter, I just do this session of probability. नहीं यार ये सही नहीं रहेगा, मैं ऑनेस्टली आपको बताऊं, क्योंकि ये तो PYQs है ना। अब PYQs में आप देखो तो मैं आ, हर साल एक एक PYQ है, सारे के सारे कॉन्सेप्ट तो कवर हो नहीं रहे इसमें, ठीक है। अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन है तो अभी मैंने xat 24 के जो हमारा क्रैश कोर्स है उसके अंदर अभी मैंने Probability बिल्कुल तरीके से कराया। अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन नहीं है तो इन दैट केस आप एक काम कर सकते हो, वो सेशन भी आपको ठीक ठाक हेल्प कर देगा। हालांकि वो XAT के लिए नहीं था, वो CMAT के लिए था, तो आप एक बार CMAT वाला देख सकते हो, एटलीस्ट बेसिक्स तो क्लियर हो ही जाएंगे, ठीक है। आ, जो भी आपका नाम है, क्या नाम था, पिच क्राफ्टर, ठीक है। तो यार ये आप कर सकते हो, अगर आपके पास सब्सक्रिप्शन है तो, तो xat 24 के क्रैश कोर्स में जाके Probability पढ़ लो, अभी मैंने पढ़ाया दो तीन दिन पहले। और अगर आपके पास नहीं है सब्सक्रिप्शन तो इन दैट केस, ताकि एक होता ना कि कुछ ना से कुछ से एटलीस्ट बेसिक्स तो क्लियर हो, तो मैंने CMAT के टाइम पे सर्च करना यूट्यूब पे CMAT Probability Raman Tiwari लिख देना, वहां पे मेरा सेशन आएगा, उसको देख लेना, ठीक ठाक लेवल पे आपको हेल्प हो जाएगी, ठीक है ना। <coughs> आया किसी बच्चे का आंसर आया इसका? चैट के थ्रू बताओ यार।
ओके, सो कहता है एक बॉक्स है contain six cricket ball, five tennis ball and four rubber ball. Of these some ball are defective, ठीक है, आ, इतनी इतनी बॉल है उसमें से कुछ डिफेक्टिव है। Proportion of the defective cricket ball is more than the proportion of defective tennis ball but less than the proportion of defective rubber ball. Okay, overall proportion जो है डिफेक्टिव बॉल्स का, अच्छा डिफेक्टिव का ओवरऑल प्रोपोर्शन जो है वो डबल है then the tennis ball. Okay, तो what best can be about, can be said about the number of defective rubber ball in the box. मतलब शायद इसके पॉसिबल आंसर आ सकते हैं, तो इस ऑन दैट बेसिस वो कह रहा है कि भाई क्या बेस्ट हो सकता है इसका आंसर। ठीक है, एक बार डेटा नोट कर लेते हैं आप। ठीक है, देखो यहाँ पे कहता है क्रिकेट बॉल, टेनिस और ये हो गई, टोटल बॉल है, डिफेक्टिव है, नॉन डिफेक्टिव। ठीक है, तो एक काम करते हैं, जरा चेक कर लेते हैं एक बार। तो यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो डिफेक्टिव बॉल, नॉन डिफेक्टिव और फिर टोटल बॉल कितनी बनी। ठीक है, तो यहाँ पर सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं, दैट इज थोड़ा डेटा लिख लेते हैं तो इजी रहेगा सॉल्व करना। ओके, सबसे पहले क्रिकेट बॉल है, सबसे पहले आ गया क्रिकेट, के बाद है आपका टेनिस एंड देन उसके बाद क्या आपका रबड़ बॉल। यहाँ पर क्वेश्चन में बोला गया है कि टोटल ये कितनी है, दैट इज सिक्स है, इसमें डिफेक्टिव कितनी है मान लो ए, तो ये कितने हो गए, that is six minus A. यहाँ पर टेनिस वाली पाँच बॉल है, मान लेते हैं यहाँ पर ये बी हो गया, तो ये कितना हो जाएगा फाइव माइनस बी, और यहाँ पर ये टोटल कितनी है, दैट इज चार रबड़ की बॉल है, तो ये सी है, तो ये हो जाएगा फोर माइनस सी। ऐसा भी मैं फिलहाल में डेटा लिख देता हूँ ताकि सिंपल रहे। उसके बाद और क्या बोला गया, कहता है जो प्रोपोर्शन है डिफेक्टिव क्रिकेट बॉल का वो ज्यादा है than the proportion of defective tennis ball. Cricket में कितनी प्रोपोर्शन बॉल डिफेक्टिव है, तो क्रिकेट में डिफेक्टिव बॉल है ए बाय सिक्स, ये क्रिकेट के अंदर डिफेक्टिव बॉल है, उसका प्रोपोर्शन है यानी ए आउट ऑफ सिक्स, जो कि ज्यादा है देन द टेनिस के अंदर। टेनिस के अंदर पाँच में से बी डिफेक्टिव है तो बी अपॉन फाइव हो गया ये। और कहता है but less than the rubber, rubber में कितनी है, that is C out of four. तो ये एक मुझे इंफॉर्मेशन दी गई है, ठीक है। एक इंफॉर्मेशन और दी गई है, कहता है जो ओवरऑल डिफेक्टिव बॉल्स हैं जो कि है A plus B plus C upon में फिफ्टीन, क्योंकि टोटल पंद्रह बॉल है, जो है वो क्या है, डबल है देन द टेनिस में जो कि डिफेक्टिव बॉल है। टेनिस में बी लिखा है मैंने, तो यानी कि बी बाय फाइव, ये मेरे सामने कुछ गिवन है। अगर मैं इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करूं, फाइव इसको थ्री पे कट करेगा, यानी A plus B plus C is equal to twice of B, और बी यहां इसको माइनस करेगा तो मैं कह सकता हूं कि ये हो जाएगा मेरा a plus C is equal to A plus C, ये बी वहां जाएगा सिक्स, यानी कि फाइव बी। तो ये मैं बोल सकता हूं, एक इंफॉर्मेशन ये है मेरे पास ए प्लस सी और ये हो जाएगा फाइव बी। सही है जी, परफेक्ट, बढ़िया, ठीक है। तो ये बेसिकली इतनी इंफॉर्मेशन इस सामने वाले ने मुझे दे रखी है और उसके बाद ये कहता है कि बताओ कि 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 what can be said about rubber की। अच्छा, सी के ऊपर मुझे बात करनी है कि सी की वैल्यू के ऊपर बेसिकली मुझे डिस्कशन करना है कि क्या आप सी की वैल्यू बता सकते हो यहाँ पे क्या होगी। तो मैंने कहा यार चलो देखो, अगर मैं सी बी की बात करूं, जैसे मुझे एक इक्वेशन पता है A plus C equal to five B. अगर मान लो लेट से कि मैंने यहां पर बी की जगह वन लिया, अगर मैंने बी की जगह लिया वन, ठीक है, अगर मैं बी की जगह वन लेता हूं तो ए प्लस सी की वैल्यू कितनी आ जाएगी सर, ए प्लस सी की वैल्यू आएगी पांच। अगर मैं बी की जगह टू लेता हूं तो ए प्लस सी की वैल्यू कितनी आएगी, दस आएगी। एक चीज देखो, ए प्लस सी दस, देखो क्रिकेट वाली छह बॉल है, रबड़ वाली चार बॉल है, ये तो टोटल दस बॉल है। और यहां मैं कह रहा हूं कि जो डिफेक्टिव बॉल है वो दस है। समझना बात को, अगर आप ध्यान से देखो यहां पर ए प्लस सी जो है, ये जो ए प्लस सी आपको दिख रहा है, ठीक है, यहां पर ये जो आपको ए प्लस सी मैंने निकाला, मैंने ए प्लस सी टेन निकाला। ए मतलब क्रिकेट के अंदर डिफेक्टिव बॉल, सी मतलब रबड़ वाले में डिफेक्टिव बॉल। तो मेरा कहना है डिफेक्टिव बॉल्स का जो सम है वो टेन है, जबकि इसमें टोटल का सम टेन है। तो क्या ये गलत नहीं हो गया? मतलब मैं बी को टू नहीं ले सकता। अब बच्चा कहेगा नहीं सर कैसे गलत हो गया, मान लो सर जो टोटल बॉल है वो सारी की सारी डिफेक्टिव है, मतलब यहाँ टोटल बॉल छह, छह की छह डिफेक्टिव, चार की चार डिफेक्टिव, सर पॉसिबल तो है नहीं है। क्यों सर? क्योंकि अगर ये दोनों आपस में इक्वल है तो ये बनेगा सिक्स अपॉन सिक्स यानी कि वन, और ये क्या बनेगा फोर अपॉन फोर यानी वन, और वन वन से ग्रेटर कैसे हो सकता है? नहीं हो सकता ना। तो इसलिए यहां पर आप बी की वैल्यू टू नहीं ले सकते। तो बी की वैल्यू क्या निकली, दैट इज सर यहां से समझ में आया कि जो बी की वैल्यू है वो कितनी है, दैट इज वन है। तो यहां से बी की वैल्यू तो चलो वन आ गई। तो सर अगर इस क्वेश्चन में कहता कि बी की वैल्यू बताओ, बी यानी कि ये बताओ कि टेनिस के अंदर डिफेक्टिव बॉल कितनी है, तो मैं आंसर बता देता वन है, कि टेनिस के अंदर एक डिफेक्टिव बॉल है, ये मैं बता देता। लेकिन उसने बात करी है सी के ऊपर, तो चलो सर सी पर आते हैं। चलो ये पता लग गया ना, इसकी वैल्यू वन होगी, तो मेरे पास आ गया A plus C equal to पांच आ गया, A plus C equal to पांच। तो यहां पर अगर मैं देखूं तो ए की वैल्यू क्या है मेरी, that is five minus C, five minus C.
अब सोचो सी की वैल्यू क्या हो सकती है। क्या आप सी की वैल्यू वन ले सकते हो? क्या मैं यहाँ पे सी की वैल्यू वन ले सकता हूँ? चेक करता हूँ। अगर मैंने सी की वैल्यू वन ली, ठीक है, सी वन है, अगर मान लो मैं सी की वैल्यू वन लेता हूँ एग्जाम्पल के लिए, अगर मैंने सी वन लिया तो ए की वैल्यू कितनी आएगी? चार। अगर मैंने लिया सी वन तो सर ए की वैल्यू चार आ जाएगी, बिल्कुल आ जाएगी सर। अब जरा चेक करना, अगर आपने सी की वैल्यू वन ली है तो यहाँ पर आ रहा है वन बाय फोर होगा, क्योंकि अगर सी आप वन ले रहे हो तो ये क्या हो जाएगा आपका वन बाय फोर, इस पे ध्यान दो, दैट इज वन बाय फोर। और ये कितना हो जाएगा सर? ये हो जाएगा फोर बाय सिक्स। अच्छा वन बाय फोर कितना, ये इससे बड़ा होना चाहिए, पर क्या इससे बड़ा है? वन को फोर से डिवाइड करोगे जीरो पॉइंट टू फाइव आएगा और इसको इससे डिवाइड करोगे जीरो पॉइंट थ्री थ्री। सर ये तो गलत हो गया। अगर आप सी को वन लोगे तो ए चार आएगा और इसमें पुट करोगे तो one by four, four by six से बड़ा नहीं है, ये कंडीशन गलत हो रही है। तो सर आप सी को वन नहीं ले सकते, चलो हटा दो, सी को वन नहीं ले सकता मैं। फिर मैंने कहा भाई सी को टू ले सकते हैं क्या? अगर मैं सी को टू लेता हूं तो ए मेरा थ्री आएगा। चेक करता हूं, यहां पर टू अपॉन फोर क्या बड़ा होगा थ्री, थ्री अपॉन सिक्स से? क्या ये ग्रेटर है? नहीं सर, ये भी गलत हो गया, है ना। यहां पर सर ये भी गलत हो गया। अगर आप टू लोगे तो ये भी हाफ, ये भी हाफ, ये भी गलत है। तो सर आप सी की वैल्यू टू भी नहीं ले सकते, ठीक है जी। मैंने कहा क्या मैं सी की वैल्यू जो है, क्या मैं सी की वैल्यू थ्री ले सकता हूं? अगर सी की वैल्यू थ्री लूंगा तो ए की वैल्यू टू आ जाएगी। अच्छा ऑप्शन कौन कौन से कट गए? ये ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन गलत है, ये ऑप्शन गलत है। सिर्फ दो ऑप्शन बचे, तीन या तीन और चार, ये दो ऑप्शन बचे मेरे पास। अगर मैं थ्री लेता हूं ये टू आएगा, तो थ्री बाय फोर क्या ग्रेटर होगा टू बाय सिक्स से? हाँ सर ये सही है, क्योंकि ये जीरो पॉइंट सेवन फाइव आएगा, ये जीरो पॉइंट थ्री थ्री, तो सर ये सही है। तो सर जो सी की वैल्यू है वो थ्री हो सकती है। अच्छा फोर हो सकती है क्या? अगर मैं फोर लेके देखूं, अगर मैं इसको फोर रखता हूं तो सी की वैल्यू अगर मैंने फोर ली तो ए की वैल्यू कितनी आएगी? वन। सी को चार लिया तो ए वन आएगा। अब यहां पर ये कितना बनेगा? फोर बाय फोर बन जाएगा। फोर बाय फोर यानी कितना हो जाएगा आपका? दैट इज वन हो जाएगा। और यहां पर ये कितना आएगा आपका? That is one out of six. तो एक आएगा आपका that is four by four is greater than one out of six, right है। अब सर पॉसिबिलिटी तो ये भी नहीं, एक बार चैट के थ्रू बताओ पहले तो यार, यहां तक क्लियर है सभी बच्चों को, ताकि ये तो पता लगे साथ साथ चल रहे हैं सारे। हाँ जी, एक बार चैट के थ्रू बताना, यहां तक क्लियर है ना सभी को? एक बार चैट के थ्रू बताओ, यहां तक सही चल रही है पूरी पिक्चर? शो।
ठीक है, यहाँ तक क्लियर है ना? बढ़िया, ओके। खैर अगर मैं फोर लेता हूं तो सर ये तो ट्रू निकल रहा है सर, तो क्या मैं सी की वैल्यू चार ले लूं? आपने कहा नहीं सर एक मिनट रुको सर, यहाँ पे कुछ बी का भी तो फैक्टर था ना, यहाँ पे कुछ बी का भी तो फैक्टर था। सर आप सी की वैल्यू चार ले रहे हो तो जो चार अपॉन चार है वो ग्रेटर है वन अपॉन सिक्स से, बहुत बढ़िया सर, है ना। ध्यान रखना आपने सी की वैल्यू फोर ली और ये आपने कितना ले रखा, वन ले रखा है। और एक चीज चेक करना भी यहाँ पे, ठीक है। देखो अगर आप सी को फोर लेते हो, अगर आपने सी को फोर लिया और यहां पर आपने कितना लिया, दैट इज, अच्छा ये भी छोड़ो, यहां पर अगर मैंने लिया सी को फोर तो four by four one by six. अच्छा बी की वैल्यू क्या थी सर, बी की वैल्यू वन थी, तो अगर आप चेक करो तो ये तो करेक्ट है, क्योंकि मैंने क्या बोला, आप सी फोर ले रहे हो, ए वन है, पर बी कितना है, बी वन चल रहा है। ये भी ध्यान देना कि बी की वैल्यू तो वन चल ही रही है, बी तो आपका वन चल ही रहा है, पर ये देखो one four by four one by six से तो बड़ा है, पर क्या one by six one by five से बड़ा होगा क्या सर? ये जीरो पॉइंट वन सिक्स होगा सर, ये जीरो पॉइंट टू जीरो होगा सर, ये गलत हो गया। तो सर अगर आप सी को फोर लोगे तो four by four one by six से बड़ा है, पर सर बी वन है, पर अगर आप देखो वन बाय सिक्स जो है वो वन बाय सिक्स से बड़ा है क्या? नहीं सर, ये गलत हो गया। अब बच्चा कहेगा सर थ्री पे आपने चेक नहीं किया, चलो करके देख लेते हैं, ठीक है। फोर नहीं हो सकता, ध्यान रखना। थ्री पर, थ्री पर मैंने वो नहीं चेक किया था ना, ये वाला पार्ट मैंने थ्री पर चेक नहीं किया था, तो इसको भी कर लेते हैं। तो यहां पे अगर मैं लेता हूं सी को मैंने थ्री लिया था तो ए मेरा टू आया था और बी मेरा वन था, है ना, बी तो खैर मेरा वन चल रहा था। ओके, तो ये कितना बना था, three by four greater than two by six greater than one by one by कितना, फाइव। चेक करो ये ट्रू है, बिल्कुल ट्रू है sir. Zero point seven five, zero point three three, zero point two, ये करेक्ट है। तो सर यहां पर एक ही है, दैट इज एग्जैक्टली थ्री, है ना। तो इसलिए क्वेश्चन मुझे थोड़ा ढंग का लगा, मैंने कहा क्लास में डिस्कस करेंगे क्योंकि केसेस बन रहे थे काफी सारे, है ना। आई होप समझ आ गया होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पे आते हैं, अच्छे से देख लेना। तो यहां पर बेसिकली केसेस बना बना के चेक करने हैं हमें सारे के सारे, ठीक है। तो यहां जैसे शॉर्ट में मैं समअप कर देता हूं एक बार, एक बार <coughs> इसको मैं शॉर्ट में समअप कर देता हूं बस, ठीक है। तो यहां पर ओवरऑल जो हमारा क्वेश्चन गया था, एक बार दोबारा देख लेना है, थोड़ा लेंथी पड़ेगा, बस आप ये देख लेना कि कुछ कंडीशन थी और बस वो सारी कंडीशन फुलफिल होनी चाहिए थी, दैट्स इट, ठीक है। एक बार वो आप देख लेना।
ठीक है, तो यहाँ पर बस एक बार ऐसे शॉर्ट में मैं बता देता हूँ। तो ये मैंने कुछ कॉलम सा बनाया था, ये आ गया था क्रिकेट, ये आ गया था आपका क्या, दैट इज एक टेनिस था, और एक आपका रबड़ की बॉल थी, यहाँ पे डिफेक्टिव, यहाँ पर आ गया नॉन डिफेक्टिव, यहाँ पर आ गई टोटल। ठीक है, तो क्रिकेट में मान लेते हैं ए डिफेक्टिव बॉल है, टोटल बॉल कितनी थी, दैट इज सिक्स थी, तो माइनस ए। टेनिस की टोटल पाँच बॉल है, बी है, सर ये हो जाएगा फाइव माइनस बी। ठीक, यहाँ पर ये कितने हैं, that is total C ball है, सॉरी टोटल बॉल कितनी थी, दैट इज ये रबड़ वाली फोर बॉल थी, और ये हो गया आपका सी, तो ये हो जाएगा फोर माइनस सी। इंफॉर्मेशन बस ये गिवन थी, जो क्रिकेट वाली डिफेक्टिव बॉल है यानी ए आउट ऑफ सिक्स वो बड़ी ज्यादा है सी आउट ऑफ फोर से, सॉरी वो लेस है आपका, that is C out of four से कम है, और ये ग्रेटर है आपका that is B by five से। बस ये इंफॉर्मेशन गिवन थी। फिर एक इंफॉर्मेशन और गिवन थी कि तीनों का जो डिफेक्टिवनेस है अपॉन में fifteen, that was twice of the defective, twice of the defective of rubber ball, यानी कि आपका दैट इज सी बाय कौन सी थी हमारी ये टेनिस से ट्वाइस है, तो टेनिस वाली बी थी, तो that is B out of, B out of कितना फाइव। फिर मैंने इसको सॉल्व किया था, तो यहाँ से ए प्लस सी कितना निकल के आ गया था मेरा, दैट इज ये इसको, अ, फाइव थ्री पे कट करेगा, यानी कि फाइव बी निकल गया। बस ये दो बातें आपके सामने थी। तो पहले मैंने चेक किया था कि यार मैं बी की जगह वन ले सकता हूँ, मैं वन ले सकता हूँ, ए प्लस सी पांच आएगा, कोई दिक्कत नहीं है, राइट। फिर उसके बाद पॉइंट आया कि क्या मैं टू ले सकता हूँ, अगर मैं टू लूंगा तो ए प्लस सी टेन आ जाएगा। ए प्लस सी टेन मैं क्यों नहीं ले सकता, क्योंकि ए प्लस सी में अगर आप देखो ये दोनों मिला के दस बॉल है, राइट, ये छह और चार दस है, और मैं दस की दस अगर ये ले लूं कि सारी की सारी डिफेक्टिव है तो ये वाली कंडीशन फुलफिल नहीं हो पाएगी। तो इसलिए मैंने यहां पर बी को लिया था वन, जिसकी वजह से ए प्लस सी का सम कितना आ रहा था, पांच आ रहा था। फिर मैंने वन बाय वन इनकी वैल्यूज चेक करी थी कि भाई अगर मैं इसको वन ले लेता हूं और इसको मैं फोर लेता हूं, क्या ये पॉसिबिलिटी है? तो sir one by four greater than four by six होगा? नहीं सर, ये गलत हो गया था, ये मैंने काट दिया कि भाई ये गलत है। अगर मैं टू लेता हूं और इसको थ्री लेता हूं तो यहां पर अगर मैंने सी को टू लिया तो जो टू बाय फोर है क्या वो ग्रेटर होगा आपका थ्री बाय सिक्स से? नहीं सर, ये तो इक्वल होंगे, तो ये भी गलत हो गया था। फिर मैंने चेक किया था कि भाई मैं इसको थ्री और इसको टू ले सकता हूं, तो मैंने देखा यहां पर कि जो थ्री बाय फोर है वो आपके टू बाय सिक्स से ग्रेटर होगा और वो ग्रेटर होगा वन बाय फाइव से, तो तीनों कंडीशन फुलफिल हो रही थी सी की वैल्यू तीन लेने पर। पर जब मैंने सी को चार लिया तो ये वन आ रहा है, और फिर मैंने जब चेक किया तो जैसे यहां पर आप चेक करो फोर बाय फोर जो है वो ग्रेटर वन बाय सिक्स से तो होगा, पर क्या ये ग्रेटर वन बाय फाइव से होगा? तो सर ये वाला पार्ट गलत था, इसलिए सीधी वैल्यू तीन है सी की। ठीक है, तो इसको ध्यान रखना। नेक्स्ट पे आते हैं।
काफी छोटा सा क्वेश्चन है, इसको ट्राई करना। तो पेपर में टाइम भी तो अच्छा खासा मिलता है आयुष, पेपर में टाइम कंज्यूमिंग होगा तो जैट के पेपर में आपको टाइम भी तो कितना अच्छा खासा दे रहे हैं वो, पर क्वेश्चन साढ़े तीन से चार मिनट दे रहे हैं वो, और कुछ क्वेश्चन ऐसे भी होंगे जो आप दो मिनट में कर जाओगे। भाई अगर हम इस चीज को ध्यान रखें कि मान लेते हैं हमने सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन एग्जाम में कर दिया, हालाँकि आप फिफ्टी परसेंट करोगे तो आपका जैट बहुत अच्छे परसेंटाइल पे क्लियर होगा, लेकिन चलो मान लेते हैं सिक्सटी परसेंट क्वेश्चन आप कर रहे हो तो भी आपको कम से कम साढ़े तीन से चार मिनट एक क्वेश्चन के लिए दे रहे हैं। अब वहाँ पर मान लो कोई क्वेश्चन अगर आपने दो मिनट में सॉल्व कर दिया तो वहाँ से जो दो मिनट बचा उसे अगले क्वेश्चन में अप्लाई कर सकते हैं। तो जैट के किसी क्वेश्चन में अगर आपको लगता है कि यार इसे करने में पांच छह मिनट लग जाएँगे तो कोई दिक्कत नहीं है वहाँ पे, ठीक है, इसको ध्यान रखना। तो एक बार इसको सॉल्व करना। ओके, हो गया, सॉल्व हो गया। आरसी, हाँ आरसी, चलो इसको देखो यार एक बार। कहते हैं एक बैग है जो कंटेन करता है, करना मैं जरा चार्जर लगा लूं।
हेलो हेलो हेलो, अच्छा मेरी वॉइस आ रही है आप सभी को? हेलो, अभी ठीक है ऑडियो वीडियो आई गेस? हाँ ठीक है, <clears throat> है ना, सही है ना ऑडियो वीडियो क्लियर? चलो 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 ठीक है, आते क्वेश्चन पे आते हैं। क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो क्वेश्चन कह रहा है कि एक बैग है contain marble of three colour red blue and green, और उसमें जो ब्लू मार एट ब्लू मार्बल है, इतना मुझे पता है कि दैट इज रेड कलर है और ब्लू कलर है, ग्रीन कलर है। इसमें यह पता है कि ब्लू कलर की एट बॉल्स है, ठीक है, मार्बल है, एट मार्बल्स है। अब देखो कुछ यहाँ पे कंडीशन लिखी है, कहता है we if we pull out marble from the bag at random, ठीक है, अगर आप बैग में से ऐसे रैंडमली यू नो मार्बल्स पिक करोगे तो इस चीज की गारंटी लेने के लिए, अगर आप इस बात की गारंटी लेना चाहते हो कि भाई कम से कम तीन मार्बल तो आएंगे ही आएंगे ग्रीन कलर के, कम से कम तीन ग्रीन मार्बल आएंगे, तो उसके लिए सेवनटीन मार्बल आपको एक्सट्रैक्ट करने पड़ेंगे।
अब एक होता है सर हंड्रेड परसेंट गारंटी, इसको ऐसे समझो, अगर हंड्रेड परसेंट गारंटी से मेरा मतलब है कि जैसे मान लो एक बैग है, उसमें तीन रेड है, तीन रेड बॉल है और चार जो है वो ग्रीन कलर की बॉल है। अब आप इसमें से ना एक एक करके बॉल निकाल रहे हो, तो आप कितनी बॉल निकालोगे जिससे कि ये हंड्रेड परसेंट जो मैं पूछ रहा हूं उसका आंसर करना। एक बैग है, उसमें तीन रेड बॉल है और चार ग्रीन बॉल है। अब आप इसमें से ना एक एक करके बॉल निकाल रहे हो, तो हंड्रेड परसेंट गारंटी को ध्यान में रखते हुए आप कितनी बॉल निकालोगे कि इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी मिले कि भाई एक ग्रीन कलर की बॉल तो आ ही जाएगी। हंड्रेड परसेंट गारंटी इस बात की मिल जाए कि सर इतनी बॉल तो निकालो तो एक ग्रीन बॉल आपको जरूर मिलेगी। बताना चैट के थ्रू, बताओ। क्वेश्चन मैंने बोला एक बैग के अंदर तीन रेड और चार ग्रीन है, एक ग्रीन बॉल निकालने के लिए कि कम से कम एक ग्रीन बॉल मेरे पास आ जाए, उसके लिए मुझे इस बैग में से कितनी बॉल निकालनी पड़ेंगे कि हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि भाई इतनी बॉल, बॉल निकालोगे तो एक ग्रीन निकल के आ जाएगी। बताओ। चार आंसर होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है, चार होना चाहिए, क्योंकि आपने पहली बॉल निकाली, आपको चाहिए ग्रीन, आपने पहली बॉल निकाली, मान लो रेड आ गई, फेल। अगली बॉल निकाली, मान लो फिर फेल हो गया, रेड आ गई। अगली बॉल निकाली, मान लो फिर फेल हो गया, रेड आ गई। अब जब अगली बॉल निकालूंगा तो अब गारंटी है कि ग्रीन ही आएगी। क्यों? क्योंकि तीनों रेड तो खत्म हो चुके हैं। तो मुझे कम से कम चार बार ट्राई मारना पड़ेगा ताकि ये हंड्रेड परसेंट गारंटी हो जाए कि एक ग्रीन कलर की बॉल तो आएगी। आने को हो सकता है पहले अटेम्प्ट में ही आ जाए कि मैंने पहले बॉल निकाली वहीं ग्रीन आ गई, पर आ गई, क्या पता आ जाए। दूसरी निकालू, क्या पता ग्रीन आ जाए। तीसरा निकाला, क्या पता ग्रीन आ जाए। पर यह गारंटी है कि चौथे अटेम्प्ट में तो आएगी आएगी। कि अगर मैं तीनों की तीनों जो है, मान लो मैंने पहली निकाली रेड, अगली निकाली रेड, अगली निकाली रेड, उसके बाद ग्रीन आ गई। समझ गए बात सभी? इसी बात को ध्यान में रखते हुए, इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने यहां पर क्या बोला, इसी बात को ध्यान में रखते हुए मैंने यहां पर बोला कि यार इसने बोला कि भाई 17 मार्बल अगर आप निकालोगे तो ये चीज इंश्योर हो जाती है, ये चीज इंश्योर हो जाती है, हंड्रेड परसेंट गारंटी इस बात की मिल जाती है कि कम से कम तीन मार्बल तो आ ही जाएंगे। अब जैसे यहां मैंने बोला था, यहां जैसे मैंने बोला चार अटेम्प्ट, तो हालांकि आप ये भी बोल सकते हो कि सर चार अटेम्प्ट में सर क्या पता चारों के चारों ग्रीन आ जाए, बिल्कुल सही बात है, क्या पता चारों ग्रीन आ गई हो, क्या पता सर एक रेड बाकी तीन ग्रीन आई हो, बिल्कुल सही बात है। पर ये तो श्योर है ना कि चार बॉल निकालने में कम से कम एक ग्रीन बॉल तो आई जाएगी। क्या ये बात पकड़ में आई है सभी बच्चों के? मैंने क्या बोला कि अगर एक बैग के अंदर तीन रेड और चार ग्रीन है, तीन रेड और चार ग्रीन है, दोबारा सुन लेना कि मैंने बोला अगर एक बैग में तीन रेड और चार ग्रीन बॉल है तो मेरा यह कहना है कि अगर मैं चार बॉल ड्रॉ करूं, चार बॉल ड्रॉ करने पर इस चीज की गारंटी है कि एटलीस्ट कि एटलीस्ट एक ग्रीन बॉल तो आएगी ही आएगी। क्या ये बात पकड़ में आई सभी के? हो सकता है कि जो मैंने चार बॉल निकाली चारों ग्रीन हो, हो सकता है तीन ग्रीन हो, हो सकता है दो हो, पर इसकी तो गारंटी है कि कम से कम एक ग्रीन तो होगी, इस बात की पूरी गारंटी है। उम्मीद है कि बात पकड़ में आई। क्यों सर पूरी गारंटी है? तो भाई वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो सकता है? मान लो ग्रीन निकालना मेरा टारगेट है, तो वर्स्ट केस सिनेरियो क्या हो सकता है कि पहले तीनों अटेम्प्ट में रेड कलर की बॉल आई हो, फिर चौथे में तो ग्रीन आएगी भाई, क्योंकि तीनों रेड खत्म हो गई, अब तो बची ही ग्रीन है, अब तो आनी आनी है। तो क्या इस लाइन का मतलब समझ आया आप लोगों को? उस क्वेश्चन में, उस क्वेश्चन में जो लाइन बोली गई है, इस लाइन का मतलब क्लियर होगा, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूं। ठीक है, अब मान लो जैसे कहते हैं कि भाई आपने सत्रह मार्बल निकाले, तो उससे यह इंश्योर हो जाता है कि कम से कम तीन ग्रीन तो आएंगी। तो इस केस में हम लोग क्या करते हैं गारंटी वाले केस में कि जो बाकी की बॉल है ना, जो बाकी की बॉल है उनको हम पूरा एग्जॉस्ट कर देते हैं। जैसे मैंने कहा भाई वहां पे चार बॉल निकालोगे तो गारंटी है कि एक ग्रीन तो आएगा ही। तो जब मैं कह रहा हूं गारंटी है कि एक ग्रीन आएगा, इसका मतलब रेड कलर की सारी बॉल मैंने खत्म कर दी है उन अटेम्प्ट्स के अंदर। तो जब ये कह रहा है सत्रह अटेम्प्ट के अंदर गारंटी है कि कम से कम तीन ग्रीन आएंगी, तो अगर मैं उन कम से कम तीन ग्रीन में तीन ही ग्रीन पकड़ लेता हूं, या वो भी छोड़ो, मुद्दा यह है कि जो बाकी की दोनों बॉल है ना वो एग्जॉस्ट हो गई। मतलब ब्लू कलर की ये जो फर्स्ट स्टेटमेंट है उसके हिसाब से मैंने क्या बोला कि अकॉर्डिंग टू दिस स्टेटमेंट जो अदर बॉल है, बाकी की जो दो कैटेगरी की बॉल है वो पूरी एग्जॉस्ट हो गई है, सारी निकाल ली। तो ब्लू कलर की मैंने आठ की आठ बॉल निकाल ली, ग्रीन कलर की एटलीस्ट थ्री, और यहां से रेड कलर की कितनी निकली होंगी? तो सर रेड कलर की आठ और तीन ग्यारह, यानी छह रेड कलर की निकली होंगी। तो यहां से यह पता लग गया कि रेड कलर की छह बॉल है, ब्लू कलर की कितनी बॉल है, दैट इज आठ बॉल है। पर क्या आपको यह पता लग गया कि बैग में ग्रीन कलर की बॉल कितनी थी? और आपको बताना क्या है, ग्रीन मार्बल बताने हैं। क्या आपको ग्रीन मार्बल का आंसर मिल गया क्या इस क्वेश्चन से? नहीं ना, आपको तो बस ये उठाया आपने कि भाई ठीक है अगर तीन ग्रीन निकालोगे तो उसके लिए बाकी दोनों को एग्जॉस्ट खत्म करना पड़ेगा, यानी सारी की सारी ब्लू सारी की सारी रेड निकाल लो। अगर ऐसी कोई भी लाइन लिखी है तो इसका मतलब यही होता है। तो यहां से क्या आपको यह पता लग गया कि बैग में ग्रीन कलर की बॉल कितनी थी? नहीं सर, हमें बस इतना पता लगा कि कम से कम तीन बॉल ग्रीन आ जाए उसके लिए सत्रह मार्बल निकालने पड़ेंगे अगर इस चीज की हंड्रेड परसेंट गारंटी देनी है तो। सर मुझे इतना समझ में आया कि अगर मैं तीन ग्रीन कलर की बॉल लेता हूं तो इस स्टेटमेंट के हिसाब से बाकी दोनों पूरी की पूरी खत्म करनी पड़ेंगी। तो ब्लू कलर की आठ बॉल है, टोटल सत्रह मार्बल है, उसमें तीन ग्रीन है तो रेड छह, पर आंसर तो नहीं मिला आपको, तो ग्रीन का आंसर बताना था। चलो सेकंड पे आते हैं। सेकंड स्टेटमेंट कह रही है कि कम से कम दो रेड मार्बल निकालने के लिए 19 मार्बल निकालने पड़ेंगे। तो अगर मुझे रेड कलर के एटलीस्ट दो मार्बल चाहिए, क्या चाहिए? एटलीस्ट दो मार्बल चाहिए, तो मुझे ब्लू और ग्रीन को खत्म करना पड़ेगा। अगर मुझे गारंटी वाली चीज पे जाना है, अगर मुझे गारंटी वर्ड को पकड़ना है, तो इसकी कम से कम दो बॉल निकालने के लिए टोटल 19 मार्बल निकलने चाहिए। तो आठ तो खैर ब्लू वाले सारे के सारे खत्म करने पड़ेंगे, तो आठ और दो दस, और दस के हिसाब से कितने? दैट इज नाइन। तो यहां से आपको ग्रीन कलर पता लग रहा है, यानी कि स्टेटमेंट टू। ईच स्टेटमेंट कौन सा ऑप्शन है भाई? Statement two alone is sufficient. समझ गए बात? तो ये लाइन बहुत मजेदार है जो इसमें बोला गया ना ये कि इतने मार्बल निकालने पे गारंटी है कि कम से कम दो ग्रीन आ जाएंगे, इतने मार्बल निकालने पे गारंटी है कि कम से कम चार रेड आ जाएंगे। ये लाइन बहुत मजेदार है, तो ध्यान देना। नेक्स्ट पे आते हैं, ये कौन से ईयर का था? दैट नाइनटीन। इसको ट्राई करना। कहता है कॉइन है जिसकी रेडियस है थ्री सेंटीमीटर, उसे रैंडमली ड्रॉप किया आपने एक स्क्वायर के ऊपर, और उस स्क्वायर शेप टाइल जो है उसकी जो साइड है वो दस सेंटीमीटर है, तो Probability बताओ जो कॉइन है वो टाइल के अंदर ही गिरा है, राइट? मतलब इन अदर वर्ड कह सकते हैं कि थोड़ी एज भी बाहर नहीं जानी चाहिए। मतलब जैसे स्क्वायर है ना, तो आपका कॉइन यहां गिरे, यहां गिरे, यहां गिरे, चलो एकदम ऐसे ही बिल्कुल ऐसे टाइल को टच करता हुआ ऐसे गिर जाए तो भी ठीक है, ऐसे नहीं गिरना चाहिए। मतलब कोई भी पोर्शन कॉइन का बाहर नहीं आना चाहिए। ये मैं चाहता हूं कि कोई भी पोर्शन कॉइन का बाहर ना आए। तो सबसे पहले probability is favourable upon total. तो आपका जो कॉइन है वो पूरे कितने एरिया में गिर सकता है। अब इस बात को ऐसे समझो कि आप पूरे कॉइन पे फोकस करने की बजाय उसके सेंटर पे फोकस करो, एक पॉइंट को पकड़ो, सिर्फ सिर्फ एक पॉइंट यानी कि सेंटर को पकड़ते हुए चलो। और इसको ऐसे समझो क्वेश्चन को कि सर ये कहना चाह रहा है, इस क्वेश्चन में सर ये कहना चाह रहा है कि एक ना, सर इस क्वेश्चन में कहना चाह रहा है कि ये हो गया जैसे एक मेरा काइंड ऑफ, uh, टाइल हो गई, टेन बाय टेन की टाइल हो गई, ठीक है, टेन बाय टेन की ये टाइल हो गई। सर जो मेरा कॉइन है ना वो इससे बाहर नहीं आना चाहिए, मतलब एक्सट्रीम कितना जा सकता है? तो सर एक्सट्रीम इतना जा सकता है कि ये है ना ऐसे बाउंड्री को टच करते हुए ऐसे करके सर्कल बन जाए, ठीक। अब आप मुझे एक बात बताओ, अगर आप चाहते हो कि आपका जो कॉइन है वो टाइल से बाहर ना जाए, तो आप पूरे कॉइन पे फोकस करने की बजाय उसके सेंटर पे फोकस करो। आप ये सोचो जो सेंटर है ना वो सही जगह जाके गिरे, क्योंकि सेंटर एक पॉइंट है, उसकी कैलकुलेशन की जा सकती है। तो इसका जो सॉल्यूशन है वो आप सेंटर को फोकस करते हुए करो। जो सेंटर है ना, सर्कल का सेंटर, उसको फोकस करते हुए समझो, सेंटर को फोकस करते हुए समझो। अगर इस कॉइन का सेंटर सही जगह गिरा तो कंडीशन फुलफिल हो जाएगी कि कॉइन फ्लोर से बाहर ना जाए।
अब जो कॉइन है उसकी रेडियस कितनी है सर? कॉइन की जो रेडियस है वो तीन है, कॉइन की रेडियस थ्री है। मतलब जो सेंटर है ना इसका, जो इसका सेंटर है वो इस बाउंड्री से, ये जो सेंटर है ना, ये सेंटर इस बाउंड्री से तीन यूनिट इधर होना चाहिए लेफ्ट साइड में। अगर ये सेंटर इस थ्री सेंटीमीटर से थोड़ा भी ये सेंटर उधर हो गया ना तो कॉइन बाहर निकल जाएगा स्क्वायर टाइल से। तो जो सेंटर है वो सही जगह गिरना चाहिए। अगर सेंटर बाउंड्री से तीन सेंटीमीटर इधर रहना चाहिए, लाइक ये बाउंड्री उससे तीन सेंटीमीटर यहां पर होना चाहिए सेंटर। अगर सेंटर थोड़ा भी इधर गया ना तो पूरा का पूरा कॉइन खिसक जाएगा। ये पूरा कॉइन है, इसका सेंटर सही जगह गिरना चाहिए। अगर सेंटर थोड़ा भी आगे गया तो कॉइन खिसक के आगे हो जाएगा, मतलब कि टाइल से बाहर निकल जाएगा। तो इसके सेंटर पे हम लोग फोकस करेंगे। तो सेंटर जो है यहां से तीन यूनिट इधर होना चाहिए। सिमिलरली जो सेंटर है वो तीन यूनिट यहां से भी इधर होना चाहिए। सेंटर ऊपर से भी तीन यूनिट नीचे होना चाहिए और सेंटर यहां से भी तीन यूनिट ऊपर होना चाहिए। तो आपका सेंटर बेसिकली कहां गिरना चाहिए? तो आपका जो सेंटर है वो गिरना चाहिए कहां पर? तीन और तीन, दस में से तीन और तीन माइनस करो, यानी कि छह माइनस किया चार। तो आपका जो सेंटर है वो इधर कहीं गिरना चाहिए, मतलब कि सिक्स माइनस किया टेन में से फोर, और यहां पर भी ये टेन है तो ये थ्री और ये थ्री माइनस करो, टेन में से थ्री थ्री सिक्स गया, बचा फोर। यानी आपका जो सेंटर है कॉइन का वो कहां गिर सकता है? वो इस वाली स्क्वायर टाइल के अंदर गिरना चाहिए कॉइन का सेंटर। तो पूरा का पूरा कॉइन दस बाय दस की स्क्वायर टाइल के अंदर ही रहेगा, है ना। तो ये चीज का ध्यान रखें। अकॉर्डिंग टू दिस क्वेश्चन जो आपका, जो आपका कॉइन है वो गिरेगा टेन बाय टेन में, लेकिन अगर आप चाहते हो कि कॉइन बाहर ना निकले तो आपके कॉइन का जो सेंटर है, ठीक है, कॉइन का जो सेंटर है वो यहां गिरना चाहिए, मतलब फोर बाय फोर के अंदर। अब जब आपने कॉइन को नीचे फेंका तो जो कॉइन का सेंटर है वो तो टेन बाय टेन के एरिया में कहीं भी गिर सकता है, टेन बाय टेन के एरिया में कहीं भी गिर सकता है। पर आप क्या चाहते हो कहां गिरे? आप चाहते हो जिस फोर बाय फोर के अंदर ही गिरे, मतलब इतने ही एरिया में गिरना चाहिए। तो आंसर कितना बनेगा? जीरो पॉइंट वन सिक्स, क्योंकि सिक्सटीन बाय हंड्रेड मतलब जीरो पॉइंट वन सिक्स। धन्यवाद। एक बार बताना चैट के थ्रू। हाँ जी, एक बार चैट के थ्रू बताना, समझ आया सभी बच्चों को? ठीक है, बढ़िया। नेक्स्ट पे आते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने। ये क्वेश्चन यार आपका अगेन सेवनटीन का क्वेश्चन है, तो ट्राई करना। अच्छा क्वेश्चन है अभी, थोड़ा कंफ्यूजिंग है पर अच्छा है।
अरिथमेटिक का थर्ड पार्ट वैसे जो PYQs रह गए थे ना उसके वो इतने डिफिकल्ट नहीं थे, बस एक ही था उसमें, वो जो आ, वो खरगोश करके एक क्वेश्चन था ना, वो ऐसे ऐसे भाग रहे हैं काइंड ऑफ, वही है जो थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड था, वो कराना था बेसिकली। या तो मैं देखूंगा यार स्पेशल क्लास पे, यूट्यूब पे तो नहीं, स्पेशल पे रख के मैं करा दूंगा क्वेश्चन। हितांश आपने क्या बोला sir, total number of tile in the room से फर्क नहीं पड़ेगा? क्वेश्चन में कुछ लाइन है क्या? A coin of radius 3 centimeter randomly dropped on a square tile full of square shaped tiles uh, of radius 10. अच्छा इस एंगल पे कह रहा हूँ, ठीक है, ये भी मैं बता देता हूँ। ये वाला पॉइंट मैंने इस फील्ड में नहीं बताया कि भाई अंडरस्टूड है, बट मैं बता देता हूँ। ये जैसे बोला ना, इसने रूम है, अब उसमें स्क्वायर टाइल्स है ना, ऐसे ऐसे करके स्क्वायर टाइल मान लेते हैं, तो ये टेन बाय टेन की टाइल है। तो बेसिकली जब आपके कॉइन का सेंटर गिरेगा तो यहाँ पे कहीं गिर रहा होगा। तो मैंने इसी कैलकुलेशन के हिसाब से बताया कि भाई जैसे मैंने एक पर्टिकुलर टाइल पकड़ी कि भाई अब मैंने कॉइन को छोड़ा है तो ये तो कंफर्म है कि किसी ने, अब देखो ये तो चीज अंडरस्टूड है कि जो सेंटर गिरेगा वो जाहिर सी बात है किसी ना किसी स्क्वायर टाइल पे तो जाके गिरना ही है, ठीक है। तो ये चीज काइंड ऑफ एक अंडरस्टूड होगी कि अगर एक बड़ा सा रूम है उसमें छोटी छोटी स्क्वायर टाइल्स हैं ten by ten, ten by ten, ten by ten की, तो अगर आप कॉइन को छोड़ोगे तो किसी ना किसी स्क्वायर टाइल पे तो जाके गिरना है। अब किस स्क्वायर टाइल पे जाके गिरेगा वो तो मुद्दा है नहीं, है ना। तो मेरी जो कैलकुलेशन है वो बेसिकली चलेगी कि भाई मेरा जो भी कॉइन जाएगा उसका सेंटर, अब आप बोलो सर सेंटर बाउंड्री पे भी तो आ सकता है, तो वो तो लेना ही नहीं है पहली बात। तो जो सेंटर, या चलो ले भी लो क्योंकि बाउंड्री पे भी आ सकता है, वैलिड है बात। लेकिन अगर मान लो ये मेरा कमरा है और इसमें ना कुछ स्क्वायर टाइल है, अगर मैं ऐसे एक सिक्का उछाल दूं और वो नीचे जाके गिरेगा तो ये तो कंफर्म है किसी ना किसी स्क्वायर टाइल पे तो गिरना ही है, है ना। बस मुद्दा क्या है कि स्क्वायर टाइल से बाहर नहीं आना चाहिए सर्कल, और जो सेंटर है, सॉरी जो मेरा कॉइन है वो स्क्वायर टाइल से बाहर नहीं होना चाहिए। तो जब ये कंफर्म है कि गिरना तो किसी ना किसी स्क्वायर टाइल पे है ही, मतलब गिरेगा किसी ना किसी टेन बाई टेन वाली एरिया पे ही, किसी ना किसी स्क्वायर टाइल पे, मतलब टेन बाई टेन के एरिया वाली ही किसी स्क्वायर टाइल पे गिरेगा वो। पर उसमें से मैं चाहता हूं कि उस टाइल में ये फोर बाय फोर पे गिरना चाहिए, ठीक है, ये पॉइंट है। डन है, जो भी था आपका नाम आ, हितांश, हितांश समझ आया ना पॉइंट यार आपको, है ना। क्योंकि मुद्दा देखो टाइलें डिफाइन है ना कि भाई अलग अलग कलर की टाइल्स हैं, कि भाई कमरा है उसमें दस टाइल और दसों टाइल अलग अलग कलर की है, रेड ग्रीन ब्लू येलो ये सब है। तो फिर मैं कहता भाई रेड ग्रीन ब्लू येलो में से भी किसी एक टाइल पर गिर सकता है। तो अगर कहता है कमरा है जिसमें बीस अलग अलग तरह की टाइलें हैं, तो मैं पहले ये उठाता कि भाई बीस में से कौन सी टाइल, ट्वेंटी सी वन, यानी वन आउट ऑफ ट्वेंटी, फिर मैं देखता उसके एरिया के ऊपर जाता। लेकिन यहां पर ऐसा कुछ था नहीं क्वेश्चन, ठीक है। इस क्वेश्चन पे आते हैं।
देखना क्वेश्चन ये कह रहा है कि हैरी और सनी ने क्या करा, पाँच कार्ड पिक करे from a pack of ten card जिसपे लिखा है one two three four five six seven eight nine ten. ये बताओ कि किसके कार्ड के ऊपर टू लिखा हुआ होगा, ठीक है, बढ़िया, समझ गए गेम क्या है। एक हैरी एक सन्नी है, मेरे पास दस कार्ड रखे, हैरी आया कोई भी पाँच कार्ड उठाए, सन्नी आया बाकी के पाँच उठाए, तो दोनों ने पाँच पाँच कार्ड ले लिए। अब मुझे बताना है किसके पास कार्ड नंबर टू है, इंफॉर्मेशन मेरे सामने है। पहला कहता है जो sum of the number of cards हैं pick by the Harry is five more than Sunny. Harry के पास जो कार्ड है उनका सम सन्नी से पाँच ज्यादा है। अब मुझे पता है यार हैरी और सन्नी के पास जो कार्ड्स हैं उनका सम कितना है, तो सर हैरी और सन्नी के पास जो कार्ड है उनका सम कितना है, तो सर मतलब इन दोनों में मिला के वन टू टेन कार्ड है, तो one plus two plus three plus four plus five से टेन तक ऐड करना है। तो वन से टेन तक का सम कितना होता है, N N plus one by two, यानी दस इंटू ग्यारह पॉइंट दो बोले तो फिफ्टी फाइव। तो ये तो आ गया फिफ्टी फाइव। अगर जानना चाहते हो क्यों, तो सर वन टू से लेकर के अगर टेन तक ऐड करोगे तो ten into eleven divided by two यानी फिफ्टी फाइव आ जाएगा। कहता है हैरी के पास जो सम है ना वो सन्नी से पाँच ज्यादा है, यानी सन्नी का सम अगर x है तो इसका सम कितना है, x प्लस पांच है। अब सोचो x प्लस पांच plus x equal to fifty five, तो कितना होगा टू एक्स प्लस पांच इक्वल टू फिफ्टी फाइव, पांच वहां पे गया पचास बचा, टू एक्स इक्वल टू पचास यानी x की वैल्यू पच्चीस। तो सन्नी के पास जो कार्ड्स का सम है वो पच्चीस है और हैरी के पास कितना है थर्टी है। क्या आप इस इंफॉर्मेशन से ये बता सकते हो कि किसके पास कार्ड नंबर टू है? मेरे हिसाब से जवाब होना चाहिए नहीं सर, क्योंकि अगर मान लो मैं पच्चीस को उठाता हूं, ठीक है, अगर मैंने पच्चीस उठाया तो पच्चीस सम कैसे बन सकता है? मान लो इसके पास दस है, इसके पास नौ है, दस और नौ उन्नीस हो गया, बचा छह, छह के लिए मैं लिख देता हूं वन टू थ्री, लो बन गया। तो इस हिसाब से सन्नी के पास कार्ड नंबर टू होना चाहिए, क्योंकि देखो सम पच्चीस बन रहा है, कार्ड नंबर टू होना चाहिए। अगर मान लो मैं लेता हूं टेन एट, कितना बना अट्ठारह, अब अट्ठारह के हिसाब से कितना होना चाहिए, सेवन होना चाहिए ना, अट्ठारह के हिसाब से होना चाहिए सर सेवन। तो सेवन के लिए मान लेते हैं, सेवन के लिए मान लेता हूं कि इसके पास है सेवन है ना, दस और आठ अट्ठारह, अट्ठारह के हिसाब से सात, ठीक है। अब सेवन के लिए इमेजिन कर लो कि मैंने उम, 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 इसको दिया वन, तो वन के बाद कितना बचा सिक्स, तो सिक्स के लिए दोनों थ्री लेने पड़ेंगे, टू फोर बनता है। अरे ये तो फिर से आ गया टू, चलो एक और देख लेते हैं। अगर मैं इसको देता हूं नौ और इसको देता हूं आठ, तो नौ और आठ बन गया सत्रह, सत्रह के हिसाब से बचा आठ। अब आठ में मान लो मैंने इसे दिया एक, बचा सेवन, तो थ्री और फोर, तो देखो इस पॉसिबिलिटी के हिसाब से सन्नी के पास टू नहीं है भाई, इन दो पॉसिबिलिटी के हिसाब से इसके पास टू है, इसके हिसाब से टू नहीं है। तो सिर्फ इतने बेसिस पे हम लोग नहीं बता सकते कि किसके पास कार्ड नंबर टू है। अभी मैं नहीं बता सकता कि किसके पास कार्ड नंबर टू है, कोई बात नहीं सर, ये पहली इंफॉर्मेशन थी। अब आ जाओ सेकंड इंफॉर्मेशन। सेकंड इंफॉर्मेशन में कहता है कि किसी एक पर्सन पे चार इवन नंबर है और किसी दूसरे के पास चार ऑड नंबर है।
चलो एक बार देखते हैं, मान लो किसी एक पे सारे के सारे इवन नंबर आ गए, तो टू फोर सिक्स एट और टेन। पहले देख लेते हैं ना भाई कितना फर्क आएगा। तो कितना हो गया एटीन और सिक्स ट्वेंटी फोर थर्टी, और इसके पास सारे ऑड है, एक तीन पांच सात नौ, तो कितना हो जाएगा पच्चीस। अच्छा एक चीज देखो, सारे इवन अगर इसके पास है तो कितना बन रहा है थर्टी, यानी ये हैरी की पॉसिबिलिटी निकल के आ रही है, ये पॉसिबिलिटी हैरी की आ रही है और ये वाली पॉसिबिलिटी सन्नी की निकल के आ रही है, है ना। पर अभी जो सेकंड स्टेटमेंट है उसका कहना था कि चार ही ऑड नंबर है और चार ही इवन नंबर है, तो जाहिर सी बात है इसके पास जो पांच इवन नंबर है, मैं क्या बोलूंगा कि भाई देख स्टेटमेंट टू कह रही है कि एक बंदे पे चार इवन होने चाहिए और एक पे चार ऑड होने चाहिए। तो मैंने कहा हैरी और सन्नी बेटा इधर आओ, तुम्हारे पास पांचों इवन है, तुम्हारे पास पांचों ऑड है। क्वेश्चन कह रहा है कि चार ऑड चार इवन होने चाहिए, मतलब एक एक नंबर आपस में शफल कर लो। अगर ये एक एक नंबर, कोई भी एक एक नंबर शफल कर देंगे तो क्या सम थर्टी और ट्वेंटी फाइव रह जाएगा? क्योंकि स्टेटमेंट वन का कहना था कि हैरी के पास सम थर्टी है और सन्नी के पास पच्चीस है। क्या ऐसा हो पाएगा अगर ये कोई भी एक नंबर शफल कर दो? मान लो आपने टू को यहां भेज दिया और पांच को यहां भेज दिया तो थर्टी और ट्वेंटी फाइव ये तो गड़बड़ हो जाएगी। तो आप किसी भी एक नंबर को शफल करोगे तो सम थर्टी और ट्वेंटी फाइव नहीं रहेगा, जो कि होना चाहिए। तो यहां से क्या पता लग रहा है सर, स्टेटमेंट टू की मदद से मुझे यह पता लग रहा है कि हां ऐसा हो ही नहीं सकता कि किसी के पास चार ऑड और चार इवन हो, मतलब कहीं ना कहीं एक एक पर्सन ही होनी चाहिए जिसके पास पांचों ऑड और पांचों इवन है। तो स्टेटमेंट टू से जस्टिफाई हो रहा है कि भैया ये बात नहीं बन पाएगी, और इसकी मदद से कहीं ना कहीं मैं इस बात का आंसर कर पा रहा हूं, कहीं ना कहीं स्टेटमेंट टू की मदद से मैं इस बात का आंसर निकाल पा रहा हूं कि जो टू है, कार्ड टू जो है वो किसके पास है, दैट इज हैरी के पास है। तो मुझे कहीं ना कहीं पता लग पा रहा है कि जो कार्ड है वो हैरी के पास है। भाई स्टेटमेंट टू से जस्टिफाई नहीं हो गया। अब आप बोलो सर ये स्टेटमेंट टू तो गलत है ना, अरे गलत है पर आप आंसर तक तो पहुंच गए स्टेटमेंट टू की मदद से। जो स्टेटमेंट टू है उसकी मदद से आप आंसर तक नहीं पहुंच गए, क्योंकि स्टेटमेंट टू का कहना है one has exactly four even number और दूसरे के पास एग्जैक्ट चार ऑड नंबर। तो आपने सेकंड स्टेटमेंट को गलत प्रूफ कर दिया ना, और गलत प्रूफ करके देखो आप सम तक पहुंच गए। तो सम तक कैसे पहुंच गए? बिकॉज ऑफ स्टेटमेंट टू। तो दोनों स्टेटमेंट की मदद से कहीं ना कहीं आप आंसर बता पा रहे हो, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर होगा कि both statement are required to answer. समझ गए बात सभी बच्चे? आई होप कि यार ये बात क्लियर है, ठीक है। डन, नेक्स्ट पे आते हैं, इसको ट्राई करना।
हाँ लेकिन इसमें एक चीज और है, ठीक है, इसमें एक चीज और है, एक चीज और है, क्योंकि यहाँ जैसे मैंने बोला, क्योंकि यहाँ पर एक चीज और समझने वाली है कि अगर मैं सिर्फ और सिर्फ हैरी को, मतलब जैसे मैंने बोला, मैंने कहा ये हैरी है, बट एक चीज ये भी समझने वाली है क्या कि सर देखो इन दोनों में ना, इन दोनों नंबर में पाँच का गैप है, हालाँकि वैसे पता लग रहा है, लेकिन हम एग्जैक्ट भी तो बता सकते हैं कि सन्नी या हैरी, क्योंकि कहीं ना कहीं सर, हाँ, क्योंकि इसमें अगर आप देखो तो कहीं ना कहीं इस पॉइंट पे अगर मुझे चार, देखो मुझे क्या करना है, इसका सम कितना था थर्टी और इसका सम कितना ट्वेंटी फाइव, यानी ये भी होना चाहिए कि अगर मैं नंबर को इंटरचेंज करूँ तो थर्टी और ट्वेंटी फाइव के हिसाब से गेम चलनी चाहिए। थर्टी हैरी का सम है और ये ट्वेंटी फाइव सन्नी का सम है, तो अगर मैं यहाँ पे देखूँ तो जब मैं इंटरचेंज करूँगा तो गैप मेरा पाँच का ही क्रिएट होना चाहिए। तो वन को अगर मैं सिक्स के साथ इंटरचेंज कर दूँ, वन और सिक्स को इंटरचेंज कर देता हूँ, तो जब ये वन ऊपर जाएगा तो टू फोर वन एट और टेन, और इधर मैं सिक्स लेकर आ जाऊँ तो सिक्स थ्री फाइव सेवन और नाइन, कितना बना, ये पच्चीस हो गया और ये आपका थर्टी हो गया। क्यों? क्योंकि मैंने जिन नंबर्स को इंटरचेंज किया उनके बीच में एक और छह में पाँच का गैप है, एक छह में पाँच का गैप है तो बात बन गई, राइट है ना, एक और छह में पाँच का गैप, तो यहाँ पर बात बन गई है। और दो के साथ अगर मैं सात को इंटरचेंज कर दूँ तो दो और सात को अगर मैं इंटरचेंज करूँ, मतलब पाँच के गैप पर इंटरचेंज करूँ, बात बन जाएगी, या फोर नाइन को इंटरचेंज कर दूँ, बिल्कुल सही है, पता लग जाएगा फिर आंसर, सही है सही है, ठीक है। तो ये लॉजिक है इसके पीछे का, ये लॉजिक है इसके पीछे का, ठीक है। चलो लास्ट पे आते हैं, एक ये वाला क्वेश्चन है, क्योंकि वहाँ पर क्या है ना, अगर मैं वन सिक्स को इंटरचेंज करूँगा, राइट, अगर मैं यहाँ पे वन सिक्स को इंटरचेंज करता हूँ, वन और सिक्स को इंटरचेंज करूँ, बात बन जाएगी, ठीक है, मतलब पच्चीस ऊपर रहेगा और टू अगर आप देखो पच्चीस के साथ ही चल रहा है, और टू सेवन को इंटरचेंज करूँ तो भी, तो इसलिए कहीं ना कहीं हमें इस चीज का आंसर मिल पाएगा, ठीक है। अगले पे आते हैं, a dice is rolled twice, what is the probability that the number in the second roll will be higher than the first.
ये तो खैर केसेस बना के देख सकते हो। अगर डाइस वन पे इसने बोला number in the second roll, अगर मान लो डाइस वन पे वन आया है, टोटल थर्टी सिक्स केसेस होते हैं, पता आपको कि अगर आप फेवरेबल अपॉन टोटल, अगर आप डाइस को दो बार रोल कर रहे हो तो कितने केस आएंगे सर? पहली थ्रो में वन टू सिक्स कुछ भी आ सकता है, अगले वाले में भी वन टू सिक्स कुछ भी आ सकता है, तो टोटल सिक्स सिक्स थर्टी सिक्स केसेस होंगे। पर सर मुझे ये चाहिए कि सेकंड थ्रो में जो नंबर आ रहा है ना वो फर्स्ट वाले थ्रो से बड़ा हो, तो अगर पहले वन आया है तो फिर उसके बाद क्या आना चाहिए, टू, वन वन नहीं ले सकता मैं, और ऐसे ही वन थ्री से लेकर के वन सिक्स तक, मतलब टोटल बने पांच, one two one three one four one five one six. अगर मैं यहां पे टू लेता हूं, पहले पे टू तो अगले पे थ्री आ सकता है, अगले पे फोर आ सकता है, से लेकर के सिक्स तक आ सकता है। तो क्या बना, two three two four two five two six, मतलब चार केसेस। अगर मैं पहले पे थ्री लेता हूं तो अगले पे फोर आ सकता है, अगले पे फाइव आ, लिखना नहीं है ऑब्वियसली, समझाने के लिए लिख रहा हूं मैं। यहां पर तीन, अगर आप पहले चार लेते हो तो फिर चार पांच चार छह यानी दो केसेस। अगर पांच लेते हो तो फाइव सिक्स यानी कि एक, सिक्स में बनेगा नहीं क्योंकि सेकंड थ्रो में बड़ा नंबर आना चाहिए। कितने फेवर में आए, पांच चार नौ तीन बारह दो चौदह पंद्रह, फिफ्टीन। तो फिफ्टीन बाय थर्टी सिक्स ये रहा ऑप्शन में। है ना, बात क्लियर है सभी बच्चों को? ठीक है, बिल्कुल जी। सनी के पास होंगे, सनी के पास कार्ड नंबर टू अवेलेबल है। तो ये थे यार आपके क्वेश्चन। अगर आप देखो सोलह, तो आज के सेशन में हमने क्या किया है, आज के सेशन में मैंने आपको ट्वेंटी थ्री से लेकर के टू थाउजेंड सिक्सटीन तक के Probability और पीएनसी के मैंने आपको PYQs कराए, जो कि इतने ज्यादा नहीं थे यार, हर ईयर मतलब आप ये मान के चलो इस साल भी ऑब्वियसली पीएनसी Probability पे एक क्वेश्चन तो आपको देखने को मिलना ही मिलना है। और अगर आप देखोगे यार तो इतने कॉम्प्लिकेटेड क्वेश्चन नहीं है। इस बात को ध्यान रखना है, जैट में अच्छा खासा टाइम आपके पास होता है, इस बात का भी ध्यान रखना। और उसके बाद मुझे लगता है इतना कोई प्रॉब्लमेटिक नहीं है। अलजेब्रा के ऊपर आप लोग बात कर रहे हैं तो अलजेब्रा के ऊपर हम लोग जहां तक है मोस्ट प्रोबेबल कल मैं कोशिश करूंगा पूरी कि कल ही मैं सेशन ले लूं, नहीं तो परसों तो गारंटी है, और परसों फिर मैं लंबा सेशन रख दूंगा आपके लिए, ठीक है। बाकी जाते आते यार अनअकैडमी अंडरस्कोर रमन, ये मेरा टेलीग्राम ग्रुप है, आर एम एन वन जीरो, इस रेफरल कोड का यूज कर लेना सब्सक्रिप्शन लेते वक्त। और अभी जो अनअकैडमी पे सब्सक्रिप्शन चल रहा है वो है थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट आपको मिल रहा है। और साल में एक ही बार ऐसा होता है जो अनअकैडमी इतना बड़ा डिस्काउंट निकालता है, दैट इज ऑफ थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट, राइट। और उसके लिए कोड आपको पता है, कोड है दैट इज आर एम एन वन जीरो, इसका रेफरल कोड का यूज कर लेना। मेरा नाम रमन, उसी का short form R M N one zero, तो आपको ये, जो भी थर्टी परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट है आप इसको एक्सेस कर पाओगे। और जो हमारे बैचेज हैं, और जो हमारे बैचेज हैं वो है हमारा basic to advance batch for CAT twenty four, sixth of January से बैच स्टार्ट हुआ है, पर मेरी क्लासेस में स्टार्ट होंगी थर्टींथ ऑफ जनवरी से, तो वो आप देख सकते हैं। एंड दैट्स इट यार, तो आज के लिए इतना ही है, मिलेंगे बाकी नेक्स्ट सेशन में। उम्मीद है कि समझ आ गया होगा सभी को, ठीक है, ओके बाय। सर टू कैसे पास टू आए ये थोड़ी आ, पता चल गया।
एक बार देखना सार्थ, मैंने वैसे बता दिया उसमें, अगर आप इंटरचेंज देखो सेकंड स्टेटमेंट से, सेकंड स्टेटमेंट के थ्रू वही जो मैं पॉइंट कहना चाह रहा था कि वहां पे वो जो थर्टी, देखो जब आप चेंज कर रहे हो ना, क्या नाम है आपका, सार्थ, सार्थ जब आप चेंज कर रहे हो ना कि भाई मैं वन सिक्स को हटाता हूं या फिर मैं इसको हटाता हूं, तो उसके बेस वो जो थर्टी और ट्वेंटी फाइव का सम है ना, मैं उसके बेसिस पे बोल रहा हूं, ठीक है। एक बार आप देखना उस वीडियो को दोबारा, आपको समझ आएगा पीछे करके, तो उसके बेसिस पे मैं बोल रहा हूँ थर्टी और ट्वेंटी फाइव के लॉजिक पे आपको कहीं ना कहीं इस चीज को, ये चीज आपको पता लगेगी, ठीक है। और कुछ, ये फिर से चैट हैंग हो गई, एक मिनट रुकना यार, ये फोन हैंग हो रहा है, ठीक है। हाँ अब बताओ, है डाउट है क्या अभी भी, क्या नाम है इसका, इस बच्चे ने पूछा था वो टू वाले में अभी भी डाउट है क्या, इसमें है क्या डाउट, क्या डिस्कस करूं दोबारा एक बार बता दो। कहाँ गया वो क्वेश्चन, ये वाला था, ये वाला क्लियर है या डिस्कस करना है अभी? नहीं, उससे फर्क नहीं पड़ेगा हेतांश, क्योंकि हेतांश ये क्लियर है ना कि भाई देखो आप जब कॉइन गिराओगे तो एक ही किसी टाइल पे जाकर के गिरना है, ये तो कंफर्म है। तो नंबर ऑफ टाइल से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि टाइल का कोई डिफरेंशिएशन उसने कर नहीं रखा, तो टाइल सेम है सारी। जैसे हेतांश ऐसे समझो कि भाई मेरा जो रूम है, अभी मान लो मेरा रूम है, उसमें ये पॉइंट है, ठीक है, ये चार टाइल है। अब मैंने एक सिक्का गिराया, अब मेरा सिक्का जो है, मुद्दा क्या है, मुद्दा ये है कि मेरा जो भी कॉइन है ना वो किसी भी टाइल से बाहर नहीं आना चाहिए। तो ये तो कंफर्म है, जो भी मेरा कॉइन गिरेगा, मान लो कॉइन ऐसे गिरेगा, ऐसे गिरेगा, ऐसे गिरेगा, ऐसे गिरेगा या ऐसे गिरेगा, इतना तो मैं कंफर्म हूं कि मैं कोई भी टाइल तो उठाऊंगा ना, कोई ना कोई टाइल उठाऊंगा कैलकुलेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से, राइट। और ये सारे ऐसा कोई डिफरेंट टाइल्स नहीं है। जैसे मैं क्या कह रहा हूं, अगर डिफरेंट टाइल हो, रेड ग्रीन ब्लू येलो, तो समझ में आता है जी कौन सी टाइल पे गिरा, ये सारी सेम टाइल्स हैं, <coughs> ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले आपको उस कैलकुलेशन पे नहीं जाना है, ये क्लियर है कि भाई मेरा कॉइन गिरा है, और वो जाहिर सी बात है आप किसी भी रूम में अगर एक कॉइन गिराओगे तो जा करके आप मान लो इस पर्टिकुलर टाइल के हिसाब से कैलकुलेशन करते हो, ठीक है, या इसके हिसाब से करते हो, मतलब डिपेंडिंग अपॉन कॉइन जो है वो किसी ना किसी टाइल पे तो जाके गिरना ही है, राइट। और मान लो आपका कॉइन फॉर एग्जाम्पल आपका जो कॉइन है वो ऐसे गिर गया, तो आपने इस वाली टाइल को ध्यान में रखते हुए कैलकुलेशन चलाई अपनी, ठीक है, इस वाली कॉइन इसको ध्यान में रखते हुए अपनी कैलकुलेशन।
द रीजन इसकी सारी टाइलें सिमिलर हैं, बस ये रीजन है उसके पीछे का, ठीक है। अच्छा एक क्या था, चलो मैं देख लेता हूं एक बार, और कोई डाउट है क्या? एक मिनट रुको यार, यहां पर था ना किसी का, एक मिनट देना। यहां पर था कि जैसे थर्टी वाला लॉजिक मैंने बताया था, मैंने कहा था टू है, फोर है, सिक्स है, एट है और टेन है। जैसे मैंने कहा था देखो इन सबको ऐड करने पर कितना आ रहा है, दैट इज आपका सम कितना आ रहा है, थर्टी आ रहा है। और यहाँ पर अगर मैं देखूँ तो दैट इज वन है, उसके बाद थ्री, यहाँ पर फाइव, यहाँ पर सेवन और यहाँ पर नाइन, और ये कितना बना था आपका नौ सात सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, ये आपका बन गया था ट्वेंटी फाइव बन गया, राइट है। अब यहाँ पर मेरा कहना था कि फॉर एग्जाम्पल अगर मैं इंटरचेंज करता हूँ नंबर्स को, क्योंकि इसने जो बोला था, कहा था one has exactly four even number card while the other has exactly four odd number card. और स्टार्टिंग में मुझे बस इतना पता है कि हैरी के पास जो सम है वो थर्टी है और सन्नी के पास जो सम है वो ट्वेंटी फाइव है। अब इसमें से एक बंदा है जिसके पास चार इवन नंबर है और एक है जिसके पास चार ऑड नंबर है, इतना इसने मुझे बताया, ठीक है। तो अगर मैं इस बेसिस पे जाऊं, पहला तो चलो ठीक है, सेकंड इंफॉर्मेशन का अगर मैं यूज करता हूं और मैंने कहा यार अगर मैं वन और इसको रिप्लेस कर देता हूं, ठीक है, मतलब मैं चार नंबर कौन से उठाता हूं, दैट इज टू फोर, और यहां पर इंस्टेड ऑफ दिस मैं यहां पर ले लेता हूं, सपोज वन ले लिया मैंने, ठीक है, और यहां पर मैंने कितना ले लिया, दैट इज सिक्स ले लिया। तो अभी ये कितना बन जाएगा आपका, दैट इज सर दस आठ अट्ठारह, अट्ठारह जो चौबीस और एक ट्वेंटी फाइव बन जाएगा यहाँ पर, ठीक। और यहाँ पर ये कितना बनेगा वही, क्योंकि मैंने पांच के गैप पर रखा है, तो नौ सात सोलह पांच इक्कीस तीन चौबीस, ये भी बन गया आपका, ये आपका थर्टी बन गया। तो यहां से समझ में आ रहा है कि पच्चीस सम किसका था, सन्नी का। तो सन्नी के पास जो है वो टू है, ये मुझे समझ में आया। लेकिन फिर राज सर अगर आप थ्री और एट को रिप्लेस करते हो, राइट, अगर मैं थ्री एट को रिप्लेस करूं, मतलब ये यही रहने दूं ना, टू फोर सिक्स, अगर द थिंग इज कि सर अगर आप इनको रिप्लेस कर दो, मतलब यहां पर थ्री, मतलब सर यहां पर आप थ्री और यहां पर अगर आप एट ले लेते हो, ठीक है, बाकी ये टू फोर सिक्स ही चलने देता हूं, तो दस छह सोलह चार बीस दो बाईस, अगेन ये पच्चीस बनना और ये मेरा तीस बनेगा।
ठीक है, है ना, पाँच, हाँ बिल्कुल ठीक है। तो ये मेरा थर्टी बनेगा, अगेन सन्नी के पास है। अब पॉइंट आता है कि सर अगर हम मान लेते हैं, अगर मान लेते हैं सर कि यहाँ पर आप रिप्लेस करते हो, दैट इज टू और सेवन को रिप्लेस कर दो अगर आप, ठीक है, इधर टू भेज दो और इधर सेवन भेज दो। तो अगर मैं सेवन को यहाँ भेजता हूं और टू को मैं यहाँ भेज देता हूं, तो टू अगर यहां पर आएगा तो कितना बनेगा, नौ दो ग्यारह पांच सोलह। अगर मैं इनको आपस में रिप्लेस कर दूं ना, टू और सेवन, क्योंकि यहां पर पांच का गैप दिखा, राइट। तो अगर मैं टू को यहां भेजूं यानी कि वन थ्री फाइव टू और नाइन, अगर मैं इसको सेंड करता हूं तो अब देखो एक चीज का ध्यान रखो, अब यहां पर जैसे दिक्कत क्यों आ रही है अभी आप देखना, क्योंकि ऊपर सम ज्यादा है। देखो यहां पे सम कितना बन रहा है सर, यहां पे सम बन रहा है नौ दो ग्यारह पांच सोलह, सोलह और चार बीस बन रहा है ये तो सर, जबकि हमें तो पच्चीस और तीस का सम रखना है। अब ये प्रॉब्लम आई क्यों है? ये प्रॉब्लम इसलिए आ रही है क्योंकि आप देखो two four six eight ten वाले में सम थर्टी है और one three five seven nine वाले में सम कितना है, पच्चीस है। अगर आप इंटरचेंज कर रहे हो, पहले तो पांच के गैप पर इंटरचेंज करना है, पांच के गैप पर इंटरचेंज करना है, लेकिन सम सेम रहना चाहिए। पर यह ध्यान रखो कि आप पांच के गैप पर इंटरचेंज कर रहे हो, पर जो आप पच्चीस की साइड से नंबर उठा रहे हो, यानी जो नंबर आप पच्चीस की साइड से उठा रहे हो, मान लो पच्चीस की साइड से आपने ए नंबर उठाया और थर्टी में क्या क्या है, दो चार छह आठ दस, यहां से आपने बी नंबर उठाया, तो ये ध्यान रखना जो ए यहां से आप नंबर ले रहे हो ना, बी से कम होना चाहिए, क्योंकि वहां से ऊपर से एक बड़े नंबर को नीचे रिप्लेस करोगे तभी जो सम है वो बैलेंस रहेगा। अब जैसे यहां पर कितना था टू और यहां पे सेवन था, आप खुद देखो मैंने जब इंटरचेंज किया तो एक तो ऑलरेडी इनका सम बड़ा है, ऊपर से मैंने यहां पर सेवन भेज दिया तो ये तो थर्टी से और आगे निकल गया, और यहां मैंने ये ऑलरेडी छोटे नंबर थे, इनको मैंने एक और छोटा नंबर दे दिया तो ये ट्वेंटी से पीछे आ गया। तो आप जब रिप्लेस कर रहे होगे तो इस बात का ध्यान रखना, यहां से बड़ा नंबर लेना, यहां से छोटा नंबर लेना है। जैसे यहां से आप टू नहीं, मतलब अगर टू लिया ना तो टू से पीछे का कोई नंबर लेना, आगे का नहीं, अदरवाइज सम थर्टी और ट्वेंटी फाइव का बैलेंस नहीं होगा। अब आगे बात पकड़ में सभी के, तो यहां पर आपने टू सेवन समझ गए होगे, तो इसलिए जैसे यहां से देखो आपने वन लिया तो आप वन को सिक्स के साथ इंटरचेंज कर सकते हो, ठीक है, आप थ्री को एट के साथ इंटरचेंज कर लो, आप फाइव को थ्री को एट के साथ और फाइव को टेन के साथ इंटरचेंज कर लो। आप अगर टू को सेवन के साथ इंटरचेंज करोगे तो थर्टी और ट्वेंटी फाइव का सम नहीं होगा, बल्कि थर्टी फाइव और ट्वेंटी का सम हो जाएगा, तो गलत हो गया। और इन तीनों ही केस में अगर आप देखोगे ना, वन सिक्स थ्री एट और फाइव टेन, इन तीनों ही केस में जो दो का टू रुपीज वाला कार्ड है वो किसके पास जा रहा है, सन्नी के पास जा रहा है। अब समझ आया सभी को? अब बताना जो भी बच्चे हैं।
अब समझ आ गया ना, बढ़िया है, ठीक है। मिलते हैं बाकी नेक्स्ट क्लास में। Okay bye, take care, good night सभी को यार। और बाकी ऐसे पढ़ते रहो, बस प्रोसेस में रहो। बाकी एक छोटा सा सजेशन यार, जाते जाते जैसे कई बच्चे हैं कि सर जैट का एग्जाम नजदीक आ रहा है, कोई सजेशन अगर आप देना चाहो, मेरा सजेशन ये होगा कि लास्ट के दो दिन में यानी कि फिफ्थ और सिक्स्थ को ना सिर्फ डिसीजन मेकिंग पढ़ना, क्वांट्स वांट्स कुछ मत करना, जो आता है जितना आता है ठीक है। क्योंकि देखो क्वांट्स जैसी चीज को आप एक दो दिन में इंप्रूव नहीं कर सकते। डिसीजन मेकिंग एक ऐसा पार्ट है जो कि वहां पर गेम चेंज कर देता है, तो थोड़ा सा ना डिसीजन मेकिंग पे ध्यान रखना। फिफ्थ और सिक्स्थ यानी ये दो दिन ना ज्यादा से ज्यादा डिसीजन मेकिंग में उलझे रहना। क्यों? क्योंकि अगर आप दो दिन लगातार डिसीजन मेकिंग करोगे ना तो कहीं ना कहीं जो आपका माइंड है ना वो भी डिसीजन मेकिंग के क्वेश्चंस को लेकर के काफी एक्टिव हो जाएगा। मतलब होता है यार पॉसिबिलिटी, क्योंकि अगर कोई चीज ऐसी है जो प्रैक्टिस की है, अगर कोई चीज ऐसी है जो कि प्रैक्टिस पे ही पूरी डिपेंड करती है, तो, तो यार उससे रिलेटेड आप जितना ज्यादा उसको सॉल्व करोगे, जितना सॉल्व करोगे उतना बेटर है, है ना। अब जैसे क्वांट्स है, क्वांट्स को एक दो दिन में प्रैक्टिस नहीं किया जा सकता बहुत हाई लेवल पे। मतलब क्वांट्स एक टाइम टेकिंग चीज है, मतलब क्वांट्स में अगर कोई अपना लेवल उठाना चाहता है तो उसमें टाइम लगता है। डिसीजन मेकिंग उतना नहीं है क्योंकि वो उसमें बहुत सारे कोई फॉर्मूला शॉर्ट ट्रिक ये सब नहीं है, उसमें डिपेंड करता है आप कितने क्वेश्चन सॉल्व करोगे आप उतने शार्प होते जाओगे। तो लास्ट के दो दिन में बस ये जरूर करना आप लोग, ठीक है। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट क्लास में, till then take care, bye bye, मिलते हैं, ठीक है, ओके बाय, गुड नाइट।